Hello everyone and welcome back to competition community. आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है Competition Community के यूट्यूब चैनल में। मैं हूं TR Saurabh और आप लोग देख रहे हैं SSC CHSL का यूट्यूब कोर्स। चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं ताकि हमारे सारे नोटिफिकेशंस जो है वो आपको टाइमली मिलते रहें। इस लेक्चर का पीडीएफ चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहां पर आपको Competition Community के वेबसाइट पर आपको रजिस्टर करना होगा इस कोर्स के लिए, जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट है, और उसके बाद आपको इसका लेक्चर का पीडीएफ भी आपको प्रोवाइड करा दिया जाएगा। बहुत सारे लोग को डाउट आ रहा है सर प्रैक्टिस सेट नहीं मिला, तो देखिए मैं आपको कुछ बातें बताना चाहता हूं। प्रैक्टिस सेट आपको जैसे इस हफ्ते में जितने भी लेक्चर्स होंगे उस लेक्चर से रिलेटेड 100 क्वेश्चंस का सेट, 100 क्वेश्चंस जब मैं कह रहा हूं तो जैसा आपका CHSL का एग्जाम होता है उसी के डिजाइन में है। 25 25 25 25 सवाल चारों सब्जेक्ट से, यानी कि मैथमेटिक्स, रीजनिंग, इंग्लिश और GS, चारों सब्जेक्ट्स के 25-25 क्वेश्चन का एक प्रैक्टिस सेट, यानी कि 100 क्वेश्चन का प्रैक्टिस सेट। इस हफ्ते में जो पढ़ाया गया उससे रिलेटेड आपको आने वाले संडे को मिलेगा। ठीक, सैटरडे को आपको सारी चीजें रिवीजन करना है जो चीजें हमने पढ़ाई, इसी से रिलेटेड सवाल आपको संडे को मिलेगा सुबह 11 बजे, और संडे को आप सारे क्वेश्चन सॉल्व करके आंसर्स को टिक करके रखिए। इसका आंसर की आपको नेक्स्ट वीक वेडनेसडे को प्रोवाइड कराया जाता है सेम वहीं पे। तो आपको करना क्या है, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर Competition Community के वेबसाइट पे जाना है, अपने आप को रजिस्टर करना है, which is free of cost, इसका कोई चार्जेस आपसे नहीं लिया जा रहा है। और रजिस्ट्रेशन के बाद आपको वहां पे सारे पीडीएफ प्रोवाइड हो जाएंगे, चाहे वो इस लेक्चर का पीडीएफ हो, चाहे जो प्रैक्टिस शीट की बात मैं कर रहा हूँ। काफ़ी लोगों को कंफ्यूजन भी था तो उन्होंने कमेंट सेक्शन में डाला भी है, इसलिए मैंने यहाँ पर एक बार अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया है सारी चीज़ों को। ठीक है, और साथ ही साथ हमारा जो शेड्यूल जाता है, वीकली शेड्यूल, जो कि आपको संडे को मिल जाता है कि आने वाले वीक में कौन से लेक्चर्स होने वाले हैं, कब कौन सा लेक्चर आपको मिलेगा, इसके बारे में भी आपको सारी चीज़ें वहीं पे मिल जाएगी वेबसाइट में। तो इतनी सारी चीज़ें फ्री में मिल रही है, तो क्यों ना हम इस चीज़ का पूरा फ़ायदा उठाएं। और कंटेंट का क्वालिटी भी ज़बरदस्त है, ऐसा नहीं कि फ्री में चल रहा है तो हमने कंटेंट को के क्वालिटी को भी बहुत अच्छा मेंटेन करके रखा हुआ है, और आपकी प्रैक्टिस के साथ साथ बेसिक से लेकर सारी चीज़ें आपको बताई जा रही है। तो चलिए इन्हीं कुछ बातों के साथ आज के इस वीडियो लेसन को स्टार्ट करते हैं। ratio proportion का पार्ट 2 वीडियो है। पार्ट 1 वीडियो में जो चीज़ें मैंने सिखाई वो यहाँ पर यूज होगा, साथ ही साथ कुछ नई चीज़ें भी हम यहाँ पर सीखेंगे पार्ट 2 वीडियो में। ठीक, पिछले वीडियो में मैंने आपको बातें बता के रखी है कि ratio proportion जो है एक ऐसा टॉपिक है जो कि मैथमेटिक्स का लैंग्वेज है, तो इसको एक ratio proportion के टॉपिक जैसा मत समझिए, क्योंकि आने वाले वीडियोज में मैं यहाँ जो चीज़ें पढ़ाऊंगा उसको यूज भी करूंगा। ठीक, तो मैंने डिजाइन भी किया है सारे लेक्चर्स को इस तरीके से कि पहले आपको क्या देना है, बाद में आपको क्या देना है, वो आपको मिलते चले जाए, ताकि आगे किसी वीडियो में मैं किसी चीज़ का रेफरेंस लूँ तो आपको ये छूटा नहीं रहना चाहिए कि मैंने कुछ नई बात बता दी। तो ऐसे एक फ्लो में चल रहा है, आप सारे वीडियोस को फ्लो में देखते रहिए, आपका बेस्ट प्रिपरेशन होगा SSC CHSL के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये सवाल आपके स्क्रीन पर है। रुपीज 10,200 is to be divided among A, B, C so that A gets 2/3 of B gets and B gets 1/4 of what C gets. How much more does C get over A? तो यहाँ दिया हुआ 10,200 रुपए की राशि को A, B, C में इस तरह बांटे जाने चाहिए कि A को B का 2/3 हिस्सा मिलना चाहिए और B को C का 1/4 हिस्सा मिलना चाहिए। तो C को A से कितना अधिक मिला? जैसे यहाँ पर आप एक स्टेटमेंट देख रहे हैं कि A को B का कितना मिलना चाहिए तो 2/3, इसका मतलब होता है कि A अनुपात B जो है ये आपका 2:3 होगा। ठीक, 2:3 होगा। कैसे मैंने ये लिख दिया, देखिए मैंने पिछले वीडियो में आपको कुछ चीजें बता के रखी है। A को B का 2/3 मिलना चाहिए, यानी B का मतलब होता है ऑफ और ऑफ का मतलब होता है मल्टीप्लिकेशन। सिंप्लीफिकेशन में हम ये चीजें देख चुके हैं। अब जैसे ही आपने देखा कि इस तरीके से अरेंज है तो मैं इसको ऐसा भी लिख सकता था कि A by B is equal to 2/3, जिसका मतलब होता है A अनुपात B जो है वो 2:3 है। या मैं इसको ऐसे भी रीअरेंज कर सकता हूं, इस B को या इस 2 को नीचे लाके इस तरीके से भी अरेंज किया जा सकता है। यहाँ पे B आ गया और ये 2 आ गया। दोनों बातें एक ही चीज को रिप्रेजेंट करती है कि A अनुपात B जो है वो 2:3 है। ठीक, चलिए ये आपको समझ में आ गया होगा, ये सारी चीजें मैंने पिछले वीडियो में ही कवर किया। अब सेकेंड चीज जो है, यहां से हमें दिया जा रहा है कि B को C का 1/4 मिलना चाहिए। तो B को अगर C का 1/4 मिलना चाहिए, मतलब अगर C को 4 मिल रहा है तो B को 1 मिलना चाहिए, उसका 1/4। तो हमेशा कभी भी जब 1/4 मिल रहा है तो इनिशियल वैल्यू यानी जिसके रेफरेंस में है उसको आप डिनोमिनेटर दे दीजिए, यानी हर दे दीजिए, और जो न्यूमरेटर है वो आपका ऊपर वाला वैल्यू यानी कि जिसको आप निकालने की कोशिश कर रहे हैं बी, वो बन जाएगा। तो 1/4 था तो मैंने 4 उठा के बी सी को दे दिया और उसका 1/4 1 होता है तो बी को इतना दे दिया। अब ये अलग अलग यहाँ पर रेशियोज आ गए। अब आप जानते हैं यहाँ से कि A is to B is to C कैसे निकालना है। तो अगर A is to B is to C निकालना है तो कैसे निकाला जाएगा, क्यों ऐसा हम कर रहे हैं, क्योंकि सवाल ये था कि C को A से कितना अधिक मिल रहा है। तो पहले तो आपको पता होना चाहिए ना कि A B C का ratio क्या है। और दूसरी बात, हमने इस तरीके के कैलकुलेशन देखे कि अगर B अलग अलग है, यहाँ पे B यहाँ पर 3 कह रहा है, यहाँ पर 1 कह रहा है, गलत है। दोनों को एक ही बात कहना चाहिए, या तो आप दोनों को 3 बनाएंगे या n के मिरर इमेज से इसको निकाल सकते हैं। 2 मल्टीप्लाइड बाय 1 करोगे तो 2 बन जाएगा आपका A, 3 multiplied by 1 करोगे तो आपका 3 बन जाएगा B, और 3 मल्टीप्लाइड बाय 4 करोगे तो 12 आपका C बन जाएगा। क्लियर। अब यहाँ पे दिया हुआ है कि 10,200 रुपए जो है तीनों में बटने चाहिए। तो तीनों में बटने का मतलब क्या है कि तीनों में वैल्यूज क्या आ रही है, 2 + 3 + 12। 2 + 3 + 12 में हमको यहाँ पर 10,200 रुपये बांटना है, मतलब इसको जोड़ने पर कितना आ रहा है तो 17 आ रहा है। 2 + 3 + 12 17 है, 17 यूनिट का वैल्यू जो है वो 10,200 रुपया है। अब सवाल ये पूछ रहा था कि हमें हमने यहाँ पर C को A से कितना अधिक दिया, तो C को A से कितना अधिक मिल रहा है, तो 10 अधिक मिल रहा है। तो आप खुद ही बताइए कि अगर 17 का वैल्यू इतना है तो 10 का वैल्यू कितना होगा। इसका आंसर होता है 10,200 बटे में this upon this, यानी 17 मल्टीप्लाइड बाय ये वाला वैल्यू 10, ठीक है। तो इससे काटोगे तो 600 हो जाएगा, यानी कि ये 6000 जो है इतना आपको मिलेगा, मतलब C को इससे इतना अधिक मिलेगा, क्योंकि हमारे हिसाब से C को 10 अधिक मिल रहा था, यहाँ 2 मिल रहा है तो इधर 12, तो 2 12 जो है इससे 10 अधिक है। अब देखिए, हो सकता है कुछ लोगों को ये सारी कैलकुलेशन जो मैंने यहाँ पे की ये आपको समझ में नहीं आया होगा, तो घबराइए मत। मैंने आपको पिछले वीडियो में भी बताया था कि हम यहाँ पर x जो पहले लिया करते थे, ठीक है, उस x से बचना चाह रहे हैं, तो हम x की जगह क्या कर देते हैं, 1 कर देते हैं। नॉर्मली इसका मतलब ये होता है कि a का वैल्यू जो है वो है 2x, ठीक है, b का वैल्यू क्या है, तो b का वैल्यू है 3x, और c का वैल्यू क्या है, तो c का वैल्यू है 12x, ठीक है। तो अगर ये तीनों 2x, 3x और 12x है, तो अगर मैं आपसे पूछूं कि बताइए भाई a plus b plus c क्या होगा, a plus b plus c का वैल्यू हो जाएगा 17x, और 17x ये है तो 17x का एक्चुअल वैल्यू इतना था, मतलब x का वैल्यू क्या हो जाएगा, यहां से x का वैल्यू हो जाएगा 10,200 डिवाइडेड बाय 17, जो कि हो जाएगा 600। तो वही चीज हम यहाँ पर x का वैल्यू निकाल के रखे हैं, ये जो है ना ये x का वैल्यू है। और आपसे सवाल ये पूछा था कि c को a से कितना अधिक मिला, तो c का वैल्यू आप देख रहे हैं यहाँ पर 12x है और यहाँ पर 2x है, तो इन दोनों का डिफरेंस देखेंगे तो c को कितना मिला, 10x मिला। तो जब हमें यही निकालना था कि इसको इससे कितना ज़्यादा मिल रहा है, तो हम क्या करेंगे, 10x का वैल्यू निकालेंगे और x का वैल्यू जो है वो अगर 600 है तो 10x का वैल्यू मल्टीप्लाइड बाय 10 हो जाएगा, ठीक है। ये होती है बेसिक से। लेकिन हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, x ना लेकर हम यहाँ पर 1 ले रहे हैं और 1 से ही हम वैल्यू निकाल रहे हैं। मतलब ये 17 यूनिट है जिसका वैल्यू ये है, तो एक यूनिट का वैल्यू 10,200 डिवाइडेड बाय 17, ये एक यूनिट हो गया। लेकिन हमें क्या निकालना था, हमें निकालना था C को A से कितना अधिक मिला, C को A से कितना अधिक मिला, तो 10 यूनिट मिला, तो 10 यूनिट का वैल्यू हो जाएगा 1 यूनिट मल्टीप्लाइड बाय 10, ठीक। इसी तरीके से हमें सॉल्व करना है चीजों को। चलिए अब यहां से देखिए दूसरा सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर है, दिया हुआ है Tarun's test marks in two subjects English and Hindi are in the ratio 7:11। If he got 20 marks more in Hindi than in English, what is his marks? चलिए, दो विषयों में अंग्रेजी और हिंदी परीक्षा में तरुण के अंकों का जो अनुपात था वो था 7:11। यदि उसे अंग्रेजी के तुलना में हिंदी में 20 अंक अधिक मिलते हैं तो अंग्रेजी में कितने अंक मिले ये हमें निकालना है। मतलब देखिए, इंग्लिश और हिंदी दो सब्जेक्ट है, इसका अनुपात क्या है तो 7:11 है। अब दूसरी बात कही गई कि इसे हिंदी में 20 अंक ज्यादा मिला। हमारे हिसाब से अगर देखोगे तो इंग्लिश में उसे 7 यूनिट, हिंदी में उसे 11 यूनिट, यानी 4 यूनिट ज्यादा मिल रहे हैं। और सवाल में कितना दिया हुआ है तो 20 मार्क्स दिया हुआ है, ठीक। अब सवाल में निकालना क्या था, सवाल में निकालना था कि अंग्रेजी में कितने ज्यादा मिले, तो ये 7 है, 7 बराबर कितना हो जाएगा तो ये हो जाएगा 20 डिवाइडेड बाय 4, मल्टीप्लाइड बाय 7, यानी ये 5 बार कटा, जो कि हो जाएगा 35 मार्क्स, 35 मार्क्स। आप इसको ऐसे भी देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पे 4 में 5 मल्टीप्लाई करके 20 निकाला था, तो 7 में भी 5 मल्टीप्लाई होगा क्योंकि ratio है, मल्टीप्लिकेशन फैक्टर 5 का, और वो 5 जो है वो यहीं से आता है। देखिए 20/4 जो है वो 5 है, ऐसे भी आप निकाल सकते हैं, या आप डायरेक्टली ये भी देख सकते हैं 4 में 5 मल्टीप्लाई करके 20 मार्क्स हो रहा है। तो 7 जो है, 7 जो कि इंग्लिश में मार्क्स था, 7 में भी 5 मल्टीप्लाई करोगे तो एक्चुअल मार्क्स यानी कि आपका 35 मार्क्स निकल के आएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट पॉइंट आप नोट करके रखेंगे। If Q is to be distributed among A and B in the ratio A is to B, यदि Q को हमें A B में A अनुपात B में बांटना है, वितरित किया जाना चाहिए, तो हम क्या करते हैं, A बटा A plus B into Q कर देंगे तो A का मान आ जाएगा, B बटा A plus B into Q कर देंगे तो B का मान आ जाएगा। ऐसा क्यों हो रहा है इसके बारे में मैंने आपको अभी भी बताया कि देखिए A जो होगा वो मान लेते हैं यहाँ पर AX हो गया, B जो है वो हो जाएगा BX, यानी कि देखिए अगर A B में A अनुपात B में काटना था तो ऐसे ही तो होगा, तो A plus B का वैल्यू क्या हो गया, आपका जवाब होगा sir A x plus B x, तो A plus B into x ऐसा लिख सकते हैं, जिसका वैल्यू क्या है तो Q है। इसका मतलब हमने जो x variable माना है वो x क्या हो गया, Q divided by A plus B हो गया। अब यहां से यदि हमें a निकालना है तो वो हो जाएगा a बटा a plus b गुणे x गुणे q, क्योंकि x का मान हमने निकाल दिया, x का मान क्या है तो q by a plus b है, तो इस x के जगह यहां डाल देंगे वैल्यू, तो a का value a by a plus b into q होगा, b का value b by a plus b into q हो जाएगा। इस तरीके से हम यहाँ पर वैल्यूज को सब्स्टिट्यूट कर सकते हैं। ठीक है, इसी प्रकार अगर मैं यहाँ पर पूछूं कि ए बी सी में अगर ए अनुपात बी अनुपात सी में क्यू को विभाजित करना है, ठीक, Q is to be distributed among A B C in the ratio A to B to C, तब यहाँ पर ए का वैल्यू हो जाएगा A by A plus B plus C into Q, B by A plus B plus C into Q, C by A plus B plus C into Q। यानी कि समझिए यहाँ हो क्या रहा है। अगर मैं ऐसा कहता हूं कि ए अनुपात बी अनुपात सी, ठीक, 2:3:5 है, ठीक है, 2:3:5। अब यदि मुझे यहां पर ए बी सी में कोई अमाउंट मुझे डिस्ट्रीब्यूट करना है, जैसे कि सपोज करिए कि मुझे 60 रुपए जो है ए बी सी में वितरित करने हैं, तो डायरेक्टली मैं ए का मान क्या लिख सकता हूं, ए का मान मैं लिख सकता हूं 2 बटा A plus B plus C जो कि हो गया 10 मल्टीप्लाइड बाय 60, मतलब ए को कितना मिलेगा तो 12 रुपया मिलेगा, ठीक। बी को कितना मिलेगा तो बी को मिलेगा 3 डिवाइडेड बाय 10 मल्टीप्लाइड बाय 60। तो ये चीजें जो है ना, ये मेंटल कैलकुलेशन यानी कि माइंड में आपको ये सारी चीजें कर लेनी है। 18 रुपया मिलेगा बी को। सी को कितना मिलेगा तो सी को मिलेगा 5 डिवाइडेड बाय 10 मल्टीप्लाइड बाय 60, जिसमें 0 0 काटने पर ये बन रहा है 30 रुपए, ठीक। तो ये जो 60 रुपए है वो ए बी सी में इस तरीके से कटेंगे, ए को 12 रुपए, बी को 18 रुपए और सी को 30 रुपए। इस तरीके से यहाँ पर ये चीजें कटने वाली है, ठीक है।
चलिए अगला सवाल है आपके स्क्रीन के ऊपर यहां दिया हुआ है, यहां पे दिया हुआ है if 25,000 is to be divided between ABC in the ratio 1/10 is to 1/6 is to 1/15 then how much will C get। ठीक है, यहाँ पे दिया है यदि 25,000 रुपए को ABC में इस तरीके से वितरित करना है कि 1/10 हिस्सा अनुपात 1/6 1/15 इस अनुपात में बांटना है तो C को कितना रुपया मिलेगा। तो देखिए हमें सबसे पहली बात तो A ratio B ratio C दे दिया गया जो कि है 1/10 ratio 1/6 ratio 1/5। अब इस तरीके के अनुपात को मैंने आपको बताया है कैसे हैंडल करना है पिछले वीडियो में। जब तक वैल्यूज फ्रैक्शन में होते हैं तब तक कैलकुलेशन करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, तो इसको पहले हम क्या करेंगे, इंटीग्रल वैल्यूज में लाने की कोशिश करेंगे। कैसे ला सकते हैं, इसके लिए आपको समझना होगा कि हम यहाँ 10, 6 और 5 से डिवाइड कर रहे हैं, तो 10, 6 और 5 का आपको लघुत्तम समापवर्त्य एलसीएम निकालना होगा, जो कि हम पिछले वीडियोस में कवर कर चुके हैं। 10, 6, 5 का लघुत्तम समापवर्त्य होता है 30, तो मैं क्या करूंगा 30 को तीनों में मल्टीप्लाई करूंगा, क्योंकि अगर ये ratio है तो तीनों में ये चीज मल्टीप्लाई होना चाहिए 30। ठीक है, जैसे ये मल्टीप्लाई हो जाता है तो जो ratio बनेगा A ratio B ratio C, इसका वैल्यू बन गया यहां से 3, यहां पे 5 और यहां पे 6। ये एक्चुअल ratio है जिसमें हमें ABC को बांटना था। अब सवाल ये पूछ रहा है कि C को कितना मिलना चाहिए, तो आप खुद ही बताइए C को 6 मिल रहा है आउट ऑफ टोटल 3 + 5 + 6 यानी 14। ये एक्चुअली 15 था ना, इसका 15 था ये वैल्यू, ये 15 था एक्चुअली, ये वाला वैल्यू थोड़ा सा यहाँ पर 15 था, तो ये एक्चुअली बनेगा 2, इसको काटने पर कितना बनेगा 2 बनेगा। ठीक, तो यहां से C को कितना मिल रहा है, C को मिल रहा है 2 डिवाइडेड बाय 3, 5 और 2 को जोड़ने पर कितना आ रहा है तो 10 आ रहा है। ठीक, मल्टीप्लाइड बाय 25,000, तो ये 0 ये 0 कट जाएगा, 2 से इसको मल्टीप्लाई करोगे तो 5,000 रुपए जो है वो C को मिलने वाला है। क्लियर, तो यहां से A जो है इस सवाल का सही उत्तर है। चलिए आशा करता हूं यहां तक आपको सारी बातें समझ में आ रही होगी। देखिए इसके पहले जो मैंने सबसे पहला सवाल देखा था, ये वाला सवाल, इसमें भी कहीं ना कहीं जो चीजें हो रही है वो कुछ इसी तरीके से हो रही है कि हमने जो चीज फाइंड करना है वो क्या था, हमें फाइंड करना था C को कितना अधिक मिला। तो आप डायरेक्टली जो चीजें मैंने लिखी उसके अलावा ऐसा भी लिख सकते थे कि टोटल वैल्यू हमारे पास इतना था और इसको 10 ज्यादा मिल रहा था, तो डायरेक्टली एक लाइन में आप ऐसा भी लिख सकते हैं 10 डिवाइडेड बाय 17, क्योंकि टोटल क्वांटिटी में से हमको 10 क्वांटिटी निकालना है और टोटल क्वांटिटी 17 है, इसमें से 10 क्वांटिटी इसलिए निकालना है क्योंकि यहाँ C को A से कितना अधिक मिल रहा है यही हमें निकालना था, तो वो 10/17 हो जाएगा मल्टीप्लाइड बाय 10,200। इस तरीके से आप डायरेक्ट भी लिख सकते हैं, चाहे हम ऐसे सॉल्व करें चाहे मैंने वैसे जो बताया था आपको, दोनों तरीके से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। बस निकालना क्या है ये पता होना चाहिए हमारे ratio में। ठीक, चलिए ये सवाल हो गया। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहां से अगला सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर है। A sum is divided among A, B, C, D such that the ratio of shares of AB is 2:3, BC is 1:2, C is to D is 3:4. If the difference between A and D is 648, then what is the sum of their share? ठीक है, तो बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है ये। इस तरीके के पैटर्न के सवाल आपको देखने को मिल सकते हैं आपके एग्जाम में। ठीक है, किसी राशि को A B C D में इस तरीके से विभाजित करना है कि ए बी के शेयरों का अनुपात जो है 2:3 है, बी सी का जो शेयर है वो 1:2 है, सी डी का जो शेयर है वो 3:4 है। हमें निकालना है अगर ए डी के शेयर के अंतर जो है वो 648 रुपया है, तो हमें ये निकालना था कि उनके टोटल जो शेयर है उसका योगफल क्या है। तो देखिए यहाँ से कुछ चीजें हम यहाँ लिखना चालू करते हैं। सबसे पहली बात ए अनुपात बी, ए अनुपात बी क्या है तो 2:3 है। ठीक है, बी अनुपात सी क्या है, B ratio C, B ratio C है 1:2। ठीक, इसके बाद आएंगे सी ratio डी, तो सी ratio डी हो जाएगा आपका 3:4। क्लियर। अब यहां से हमें क्या निकालना है, पहले सबसे पहली बात, जब रेशियोज अलग अलग होते हैं तो हमें इनका कॉमन ratio निकालना होता है। और कॉमन ratio निकालने के लिए मैंने तरीके आपको बता के रखे हैं अलग अलग। तो यहां से जब चार वैल्यूज आ जाते हैं और हमसे पूछा जाए A is to B is to C is to D, तो ये मैंने पिछले वीडियो में कवर कर रखा हुआ है। ठीक, डायरेक्टली क्या करना है, इन तीनों लेफ्ट वाले को मल्टीप्लाई करना है इस तरीके से। तो जैसे ही आप इन तीनों को मल्टीप्लाई करेंगे 2 × 1 × 3, मतलब ये बन जाएगा 6। सेकेंड हमें क्या मल्टीप्लाई करना होता है, सेकेंड लेफ्ट के नीचे के दो वैल्यूज को राइट के ऊपर वैल्यू से मल्टीप्लाई करना होता है, तो ये 9 आएगा बी का वैल्यू। थर्ड वाले वैल्यू के लिए यानी सी के लिए हमें क्या करना है, राइट के ऊपर के दो को लेफ्ट वाले से मल्टीप्लाई करना है, तो 3 3 9 और यहाँ पर 2 18 यहाँ पे आएगा इसका गुणनफल। और आखिर वाले वैल्यू का बहुत आसान होता है, डायरेक्टली राइट साइड के तीनों वैल्यूज को मल्टीप्लाई करेंगे। पहले वाले के लिए, सबसे पहले वाले के लिए लेफ्ट वाले के लिए लेफ्ट के तीनों वैल्यूज यानी ए के लिए, और राइट मोस्ट वैल्यू के लिए राइट के तीनों वैल्यूज मल्टीप्लाई करने होते हैं, तो बन जाएगा 24, 24। ठीक, अब इसमें कुछ कॉमन यदि दिख रहा है तो उसको काट लेते हैं। जैसे मुझे 3 कॉमन दिख रहा था इसमें, तो मैं इसमें 3 कट कर लेता हूं। जैसे ही 3 कट करेंगे तो ये वैल्यूज जो है ये बन जाएगा 2:3 3:2, 18 को 3 से काटेंगे तो यहाँ पर 6 का आएगा, और यहाँ से 3 को काटेंगे 24 को तो यहाँ पर आपका 8 आएगा। ठीक, तो अब सवाल ये कह रहा था कि ए और डी में जो अंतर है वो 648 रुपया का है, तो हमारे हिसाब से अंतर कितना है, यहाँ 2 है यहाँ 8 है, 2 और 8 में जो अंतर है वो 6 का है। ठीक है, इस 2 में क्योंकि ए का वैल्यू जो है वो करस्पॉन्डिंग 2 है, डी का वैल्यू क्या है तो करस्पॉन्डिंग 8 है, तो 2 और 8 में जो डिफरेंस है वो हमारे हिसाब से 6 का है, यहाँ पर 648 दिया हुआ है, तो इसका वैल्यू जो दिया हुआ है वो दिया हुआ है रुपीज 648। अब सवाल में ये पूछ रहा था कि टोटल कितना मिला इन लोगों को, तो टोटल आप देख लीजिए A plus B plus C plus D कितना आ रहा है, 2 प्लस 8 10 होता है, 3 प्लस 6 9 होता है। तो टोटल 19 यूनिट हमको निकालना था कि ए बी सी डी को टोटल कितना मिला। तो देखिए कहीं ना कहीं उल्टा कैलकुलेशन हो रहा है। हमने अभी तक देखा था कि टोटल वैल्यू दिया था और ए डी में जो डिफरेंस है वो कैसे निकालना है, लेकिन यहाँ दिया हुआ ए डी का डिफरेंस इतना है तो टोटल कैसे निकालना है। उसमें भी आपको कुछ घबराने वाली बात नहीं है, जो चीज़ दिया है उसको इक्वेट करेंगे। जैसे यहाँ ए डी का डिफरेंस था तो 2 8 का डिफरेंस 6, टोटल वैल्यू निकालना था तो 2 प्लस 3 प्लस 6 प्लस 8 ये 19 हो गया। अब आप ही बताइए 6 से अगर इसको काटेंगे तो कितना आ जाएगा, 648 डिवाइडेड बाय 6, ठीक है, ये हो गया 1 का वैल्यू, मल्टीप्लाइड बाय हमें करना होगा 19, तो 6 से काटने पर ये बन जाएगा 108, 19 का वैल्यू यानी 1900, ठीक है, प्लस 8 से अगर मल्टीप्लाई करेंगे तो 72, 152 आ रहा है। मतलब देखिए 2052 जो है ये टोटल वैल्यू बन जाएगा, ठीक। I hope ये आपको समझ में आ गया होगा कि कैसे हम यहाँ पर कैलकुलेशन कर रहे हैं, ABCD का जो टोटल सम कैसे हमें निकालना था, ठीक। चलिए अगला सवाल है, 11,550 रुपये को हमें डिवाइड करना है एक्स वाई जेड में, सच that x को वाई का 4:5 ratio मिले, मतलब एक्स ratio 5 आपको दिया हुआ है, ठीक है, 4:5 ratio में, और वाई जेड को जो है उसका ratio भी दिया हुआ है 2:3, ठीक है। अब सवाल यह है कि z को कितना ज्यादा मिलेगा x से, तो x is to y is to z पहले निकालना है। ये कुछ लगभग पिछले फर्स्ट सवाल के जैसा ही है, आपसे बन जाना चाहिए ये सवाल। 4 इंटू 2 हो गया 8, 2 इंटू 5 हो गया 10, 3 इंटू 5 हो गया 15। तो ये ratio बनेगा जब एक्स वाई का ratio अलग दिया है, वाई जेड का ratio अलग दिया है। तो पहला काम है कि आप इसको बैलेंस करें, क्योंकि पहले वाले में y बराबर 5 है, दूसरे वाले में y बराबर 2 है, जो कि दो अलग अलग बातें कह रहे हैं। जब तक कि एक ही बात ना कहें तब तक कि हमें सॉल्व आगे नहीं कर सकते। तो रेशियोज को बैलेंस करना जरूरी है, इसलिए यहाँ पर x ratio y ratio z जो है ये इतना बन गया। अब हमसे पूछ रहा था कि z को x से कितना ज्यादा मिलेगा, तो यहाँ पर आप देख रहे हैं 7 ज्यादा मिल रहा है, तो 7 डिवाइडेड बाय टोटल वैल्यू क्या है, तो 8 प्लस 10 प्लस 15, 8 प्लस 15 23 प्लस 10 करोगे तो 33 हो जाएगा, मल्टीप्लाइड बाय टोटल वैल्यू है 11,550। तो अगर मैं 11 से काटूं 3 बार कटेगा, ये कटेगा 105 इंटू 0, यहाँ 3 से काटोगे तो 35 आएगा, ठीक, 350। मतलब देखिए 350 मल्टीप्लाइड बाय यदि 7 करते हैं तो यही वैल्यू आएगा फोर्थ वाला, ठीक।
35 हो गया, 2450 यही आएगा, 2450। क्लियर। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। अब यहां से थोड़ा सा जो है पैटर्न चेंज होगा, धीरे धीरे समझेंगे सारे पैटर्न्स को और कैसे हम ratio को अप्लाई कर सकते हैं इसके बारे में थोड़ा सा चर्चा करेंगे। जैसे देखिए इस सवाल में क्या दिया हुआ है, Among 132 examinees of a certain school, the ratio of successful to unsuccessful students is 9:2. Had 4 more students passed, then the ratio of successful and unsuccessful will be. ठीक है, किसी स्कूल में 135 परीक्षार्थियों में सफल छात्रों और असफल छात्रों का जो अनुपात था वो 9:2 है। ठीक, यदि 4 और छात्र जो है वो उत्तीर्ण हो जाते तो सफल और असफल छात्रों का अनुपात क्या होता। ठीक, तो देखिए इस सवाल में सबसे पहली बात, कोई भी व्यक्ति जो एग्जाम दे रहा है, ठीक है, जो भी स्टूडेंट है, जितने भी टोटल स्टूडेंट्स हैं, ठीक, जितने भी हमारे पास टोटल स्टूडेंट्स हैं, यानी जो परीक्षार्थी है या एग्जामिनीज है, ठीक, या एग्जामिनीज भी आप इसको कह सकते हैं, ठीक, ये जितने भी टेस्ट दिए इनमें से या तो ये लोग सक्सेसफुल होंगे या फिर ये लोग अनसक्सेसफुल होंगे। कोई तीसरा यहां पर औपचारिकता नहीं बचती, या तो ये लोग सक्सेसफुल होंगे या तो ये फिर अनसक्सेसफुल होंगे। कहने का मतलब ये कि टोटल हमारे पास 132 बच्चे हैं जिसे हमें बांटना था 9:2 में। यही हमारा काम है, पहला काम। हमें 132 लोगों को 9:2 में बांटना है। तो बताइए सक्सेस वाले क्या होंगे, तो 9/11 होगा मल्टीप्लाइड बाय 132, और जो अनसक्सेसफुल होंगे वो 2/11 होगा 132 का, यही होगा। ठीक है, ये चीजें मैंने बता रखा है कि अगर किसी 132 को 9:2 में बांटना है तो कैसे बांटेंगे, 9/11 इंटू 132, 2/11 इंटू 132। ये छोटी छोटी बातें हमने स्टार्टिंग में कवर किया। अब यहां से 11 से काटूंगा तो ये 108 12 बार कटेगा, मतलब ये 108 हो गए सक्सेसफुल बच्चे, और अनसक्सेसफुल की बात करें तो ये भी 12 से कटेगा तो 24 आएगा, 24। ठीक, तो ये जो कैलकुलेशंस है, ये कैलकुलेशंस हमारे दिमाग में मेंटली हो जाने चाहिए जब 9/11 दिखा। कैसे मेंटली कैलकुलेट होगा उसके बारे में भी मैं आपको बता देता हूँ। जैसे कि आपने देखा यहाँ पर 9 और 2, तो ये 11 हो गया। 11 का वैल्यू जो दिया था वो इतना दिया था, मतलब हम कहीं ना कहीं यहाँ पे 12 मल्टीप्लाई कर रहे हैं, तो ये मेंटली आपका 12 नंबर आ जाना चाहिए माइंड में। और जैसे ही 12 आया तो डायरेक्टली आप लिख सकते हैं कि यहाँ पर सक्सेसफुल बच्चे जो हुए, सक्सेसफुल बच्चे हो जाएंगे 108 और जो अनसक्सेसफुल बच्चे हो जाएंगे ये हो जाएंगे 24। ठीक, तभी इन दोनों को जोड़ने पर इतना आ रहा है। तो ये चीज़ें जो है पहली पहली बार है तो मैं यहाँ पर लिख के बता रहा हूँ, लेकिन आगे जैसे जैसे हम बढ़ेंगे तो डायरेक्टली हम इस चीज़ को लिखेंगे और आपको भी प्रैक्टिस में लाना है डायरेक्टली मेंटली कैलकुलेशन करके। ठीक है, अब सवाल ये था कि यहाँ पर अगर 4 बच्चे और सक्सेसफुल हो जाएं, यही सवाल है, तो सवाल हमसे ये पूछा है कि 4 बच्चे और सक्सेसफुल हो जाए। तो देखिए अगर जो सक्सेसफुल थे वो 108 थे, 4 को और हम सक्सेसफुल करेंगे तो यहाँ 4 कम होगा, ये 20 बन जाएंगे, और यहाँ 4 ज़्यादा होगा तो ये 112 बन जाएगा। तो जो ratio निकालना है उसको 4 से यदि मैं काटूँ तो यहाँ 28 आएगा, ratio यहाँ पे 5 बन जाएगा। तो 28:5 जो है सही जवाब है इस सवाल का। क्लियर? आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के ऊपर है, यहाँ दिया हुआ है in a mixture of milk and water of volume 30 litres, the ratio of milk and water is 7:3। Find the quantity of water to be added in the mixture so as to make the ratio 1:2। ठीक है, दूध और पानी के 30 लीटर के मिश्रण में दूध और पानी का अनुपात 7:3 दिया हुआ है। फिर कह रहा है कि पानी मिलाया कितना जाना चाहिए ताकि दूध और पानी का अनुपात जो है वो 1:2। तो इस मिश्रण में हम अब पानी मिला रहे हैं ताकि अनुपात जो होना चाहिए दूध और पानी का वो चेंज हो जाए, वो 1:2 होना चाहिए। तो कितना पानी मिलाया जाए ये आपसे सवाल पूछा जा रहा है। तो देखिए सबसे पहले तो 30 लीटर हमारे पास मिश्रण है जिसमें हमारे पास मिल्क प्लस वाटर है। तो आप ही बताइए कितना मिल्क होगा कितना वाटर होगा। जब ratio हमें दिया गया है कि ये 7:3 का है, तो 7:3 का ratio का मतलब होता है यहाँ पे 7/10 इंटू 30 होगा मिल्क और ये 3/10 इंटू 30 होगा। ठीक है, तो ये सारी कैलकुलेशंस हमें माइंड में ही करना है। तो ये बन जाएगा 21 लीटर दूध और पानी जो है वो 9 लीटर बनेगा। तो ये चीज़ हमारे माइंड में कैलकुलेट होना चाहिए। तो मैं यहाँ पर डायरेक्टली लिख लेता हूँ कि ये 21 लीटर होगा हमारे पास इसमें मिल्क और 9 लीटर हमारे पास पानी होगा। ठीक है, चलिए अब आपको कहा जा रहा है कि आप इसमें क्या मिलाइए, तो आप इसमें पानी मिलाएंगे। ठीक है, हम इसमें क्या करेंगे, हम इसमें कुछ वाटर मिलाएंगे, पानी मिलाएंगे। और पानी मिलाने के बाद जो ratio बनता है, इस लाइन के नीचे मैं लिख रहा हूं कि पानी मिलाने के बाद हमारा जो ratio है वो दूध पानी का 1:2 हो जाता है। ठीक, मिल्क वाटर का ratio after some quantity of water is added, ratio जो है वो बन जाएगा 1:2 का। अब देखिए हमेशा आप उस चीज को ढूंढने की कोशिश करिए जो नहीं बदल रहा है, और जो नहीं बदल रहा है उसके ऊपर अगर आप अपना ध्यान लाएंगे तो सारी चीजें सिंप्लीफाई हो जाएगी। जैसे देखिए इस लाइन के नीचे अगर मैं आता हूं और लाइन के ऊपर मैं अगर जाता हूं तो इन दोनों में जो चीज चेंज नहीं हो रही है वो क्या है, वो दूध है। ठीक है, क्वांटिटी ऑफ मिल्क, क्योंकि मिल्क अगर यहाँ 21 लीटर था तो हमने तो इसमें केवल पानी जोड़ा है ना, तो ये 21 लीटर तो 21 लीटर होना था। मतलब ये जो 21 लीटर्स है वो पानी को मिलाने के बाद भी यहाँ पर 21 लीटर्स ही रहेगा। और क्योंकि ratio 1:2 का है तो अगर 1 बराबर 21 लीटर्स है तो इस ratio में 2 बराबर 42 लीटर्स होना चाहिए। कहने का मतलब अगर मेरे पास पहले इस मिश्रण में 9 लीटर पानी था, बाद में जब ये मिश्रण में पानी मिलाया गया उसके बाद 42 लीटर्स पानी है, तो आप खुद ही बताइए कि वाटर हमने मिलाया कितना हो। 9 प्लस एक्स अगर 42 है तो ये 33 लीटर्स होना चाहिए, यानी हम 33 लीटर्स मिलाएंगे तब जाके हमारा जो टोटल पानी है वो 42 लीटर्स का बन जाएगा। क्लियर है यहाँ तक आपको बातें समझ में आ गई होगी।
तो हमेशा ध्यान इस चीज पर रखिए इस तरह के सवाल में कि क्या चेंज नहीं हो रहा है, वहीं से आपको सारी पिक्चर जो है वो क्लियर हो जाएगी। अगला सवाल देखिए, कॉलेज रीयूनियन था, यूनियन में हमें 48 स्टूडेंट्स मिलते हैं जिसमें नंबर ऑफ बॉयज और गर्ल्स जो है वो 5:3 के ratio में। Number of girls to be added in the union so that the number of boys and girls are in the ratio 6:5। जैसे कि सपोज करिए, हिंदी में भी एक बार देखते हैं। कॉलेज के एक संघ में 48 छात्र थे जिसमें लड़कों की संख्या और लड़कियों की संख्या का जो अनुपात है वो 5:3 है। संघ में कितनी लड़कियां की संख्या और जोड़ दी जानी चाहिए ताकि जो अनुपात है वो लड़कों के साथ जो, ठीक है, boys to girls is in the ratio 6:5। तो थोड़ा सा यहाँ पे करेक्शन है, यहाँ पे लड़कों और लड़कियों का अनुपात होगा, यहाँ उल्टा लिखा हुआ है, इसको रिवर्स कर लेना, ठीक है। लड़कों की संख्या का अनुपात लड़कियों के अनुपात के साथ 6:5 का ratio होगा। इंग्लिश में सवाल सही है। तो देखिए जब 48 स्टूडेंट्स हैं, इसे हमें बांटना है 5:3 में, तो बॉयज कितने होंगे, गर्ल्स कितने होंगे। अब मैं डायरेक्टली लिखूंगा कि यहाँ पर जो 8 क्वांटिटी है ये टोटल कितना है, 8 बराबर इतना है, मतलब मल्टीप्लाइड बाय 6 हो रहा है, मतलब 30 बॉयज होंगे और हमारे पास जो गर्ल्स होंगे 18 होंगे। तो दो सवाल मैंने बेसिक से बताया, अब मैं डायरेक्टली लिखूंगा यहाँ पे 30 बॉयज होंगे और 18 गर्ल्स होंगे। ऐसा क्यों है ये आपको समझ में आने लगा होगा। अब सवाल बोल रहा है कि नंबर ऑफ बॉयज और गर्ल्स का जो ratio होना चाहिए वो 6:5 का होना चाहिए। कब? जब हम यहाँ पर गर्ल्स को ऐड करेंगे, कुछ और गर्ल्स यहाँ पे जुड़ेंगी तब। तो अगर यहाँ पर गर्ल्स जुड़ रही है तो आप खुद ही बताइए कि बॉयज की क्वांटिटी 6 कैसे हो सकती है। अगर पहले 3 है, पहले 30 है तो अब अभी भी 30 होनी चाहिए, मतलब ये तो 30 होगी। मतलब अगर हम कह रहे हैं कि 6 यूनिट बराबर 30 है, यानी आप यहाँ पे 5 मल्टीप्लाई कर रहे हैं, तो इस वैल्यू में भी 5 मल्टीप्लाई करोगे तो 25 गर्ल्स होने चाहिए। मतलब पहले हमारे पास 18 गर्ल्स थी, अब 25 गर्ल्स हो गई, मतलब हमने गर्ल्स कितने ऐड किए यहाँ पर, आपका जवाब होगा सर 7 गर्ल्स। ठीक है, इन दोनों का डिफरेंस ही तो होगा ना, 18 और 25 का डिफरेंस ले लीजिए, उतने गर्ल्स ऐड हो रहे हैं, 7 गर्ल्स। ठीक, चलिए, तो हम हमेशा उस चीज़ पे ध्यान दीजिए इस तरह के सवाल में कि जो बदल नहीं रहा है वो आगे, यानी पहले वाले केस में और दूसरे वाले केस में सेम रहेगा, चाहे वो दूध पानी का सवाल हो, जैसे यहाँ और लड़के और लड़कियों की सवाल है जिसमें लड़कियों को हम ऐड कर रहे हैं, तो लड़के जो पहले जितने थे संख्या थे वो बाद में भी उतने होने चाहिए। ठीक, आगे बढ़ते हैं। A person divided certain sum between three sons in the ratio 3:4:5. Had he divided the sum in the ratio 1/3:1/4:1/5, the son who got the least share would have got rupees 1188 more than the sum was. ठीक है, कोई व्यक्ति है जो एक निश्चित राशि को अपने तीन बेटों के बीच 3:4:5 के अनुपात में विभाजित करता है। यदि उसने उस राशि को 1/3 अनुपात 1/4 अनुपात 1/5 के अनुपात में विभाजित किया होता तो उस बेटे को उससे उस बेटे को जिसे पहले वाले में सबसे कम हिस्सा मिल रहा था उसे 1000 यानी 1188 रुपये ज़्यादा अधिक मिलते हैं सेकेंड वाले में। तो राशि कितनी है ये ज्ञात करनी है। मतलब देखिए हो क्या रहा है इस सवाल में, ये हो रहा है कि हमने एक व्यक्ति है, उसने किसी अपने तीन बेटों को, मान लेते हैं कि ए बी सी इसके बेटे हैं, तो ए बी सी जो बेटे हैं उनको 3:4 और 5 में पैसे बांट रहा था। लेकिन गलती से क्या किया उसने, यानी गलती से नहीं, अगर ये ऐसा कहता लिख रहा है, मतलब इसने अगर 1/3 : 1/4 : 1/5 के ratio में बांटता, मतलब इसके व्युत्क्रमानुपाती अनुपात में, ठीक है, तो इनवर्स ratio में अगर बांटता, इनवर्स ratio का मतलब यही होता है, ठीक, ये हमने पढ़ा हुआ है। तो अगर इसके इनवर्स ratio में बांटता तो ये जो सबसे कम जिसको मिल रहा है, यहाँ सबसे कम 3:4:5 में सबसे कम किसको मिला, ए को। तो ए को इस अनुपात में कितना ज्यादा मिलता, तो 1188 रुपये ज्यादा मिलता, ये हमें दिया हुआ है, ठीक। तो आइए इसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। सबसे पहली बात, जब भी आप इस तरीके का ratio देखते हैं इनवर्स वाला, यानी कि जिसमें फ्रैक्शन लगे हुए हैं, तो तब तक वो सॉल्व नहीं होता जब तक आप फ्रैक्शन को इंटीग्रल वैल्यू में ना लेकर आए। तो सबसे पहला काम है कि हम इस फ्रैक्शन वैल्यू को इंटीजर में लेकर आए। तो 3, 4 और 5 देखते साथ समझ में आता है 60 इसका एलसीएम है 60। तो मुझे 60 से इसे मल्टीप्लाई करना होगा, यहाँ भी, यहाँ भी और यहाँ भी। जैसे ही मैं 60 से मल्टीप्लाई करूंगा तो ये जो वैल्यू है बन जाएगा 20, दूसरा जो वैल्यू है बन जाएगा 15, तीसरा जो वैल्यू है बन जाएगा 12, ठीक। मतलब 1/3 : 1/4 : 1/5 का मतलब था 20 : 15 : 12, ठीक। तो ये पहला स्टेप हो गया कि पहले हम इस ratio में बांट रहे थे और यहाँ हम इस ratio में बांट रहे हैं। अब देखिए क्या चीज़ यहाँ नहीं बदल रहा, जैसे कि मैंने आपको बताया, हमेशा उस चीज़ पे ध्यान दीजिए कि पहले और दूसरे ratio में क्या नहीं बदल रहा है। पहले और दूसरे ratio में जो टोटल सम है वो नहीं बदल रहा है, क्योंकि आपको जो बांटना है इन दोनों लोगों में वो टोटल सम तो नहीं बदल रहा, क्योंकि एक ही व्यक्ति ये सारे पैसे को बांट रहा है ए बी सी में, पहले वाले केस में भी और दूसरे वाले केस में भी। तो अगर मैं पहले वाले केस में a plus B plus C करता हूँ, ठीक, a plus B plus C करने पर यहाँ पर कितना बन रहा है, यहाँ पे बन रहा है 12। यहाँ पर अगर मैं a plus B plus C करता हूँ तो ये 27 प्लस 20 यानी कि कितना बन जाएगा, 47 बन जाएगा। तो ये इम्बैलेंस्ड ratio है, इसमें बैलेंस नहीं है। तो पहले हमें सबसे पहला स्टेप होगा कि आप इसको बैलेंस करें। कैसे बैलेंस करेंगे, 12 और 47 का एलसीएम बनाना होगा। तो पहले वाले में मुझे 47 और दूसरे वाले में 12 मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो टोटल क्वांटिटी इतनी बन जाएगी, क्योंकि अभी दूसरे वाले में 47 यूनिट्स है, पहले वाले में 12 यूनिट्स। जैसे ही मैं पहले वाले में 47 मल्टीप्लाई करूं और 12 दूसरे वाले में मल्टीप्लाई करूं तो टोटल यूनिट्स हो जाएगा 47 इंटू 12, ठीक। तो अब देखिए ये जो ratio है ये थोड़ा सा इम्बैलेंस्ड है, इसको हम बैलेंस करेंगे तो पहला वाला जो ratio है वो बन जाएगा 47 मल्टीप्लाई करना है तो तीनों में, यानी इसमें भी 47, इसमें भी 47 और इसमें भी 47 मल्टीप्लाई होगा। देखिए ये बन जाएगा आपका 141, दूसरा वाला आपका बन जाएगा 188 और जो तीसरा वैल्यू है ये बन जाएगा आपका 235। ठीक है, 12 को अगर मैं इसमें मल्टीप्लाई करूंगा तो 240 बनेगा, दूसरे वाले में मल्टीप्लाई करूंगा तो 60 का 3 टाइम्स है ये, मतलब कि ये बन जाएगा 180 और तीसरे वाले वैल्यू जो है ये बन जाएगा 144। ठीक है, अब टोटल जो है इसका भी टोटल 47 इंटू 12 है, दूसरे वाले का टोटल भी 47 इंटू 12। तो देखना ये है यहाँ पर कि सबसे कम जो वैल्यू मिल रहा था उससे 99 ज़्यादा मिल रहा है दूसरे वाले केस में, यानी कि सबसे पहले वाले केस में सबसे कम किसको मिला, ए को मिला। दूसरे वाले केस में इसको कितना मिला तो 240, मतलब 99 ज़्यादा मिला। सवाल में कह रहा है इसे 1188 ज़्यादा मिला, मतलब 99 यूनिट का जो वैल्यू है ये दिया हुआ है 1188। तो हमसे सवाल में यही निकालना था कि टोटल वैल्यू कितना है। तो टोटल बताइए, इन सबको जब जोड़ेंगे तो पहले से 12 था ये, जिसमें 47 जोड़ दिया, मतलब हमें 12 इंटू 47 यूनिट्स का वैल्यू निकालने को कह रहा है। तो बताइए इसका सॉल्यूशन क्या होगा, 1188 डिवाइडेड बाय पहले तो 99 करना होगा और मल्टीप्लाइड बाय 47 मल्टीप्लाइड बाय 8 करना, 12 करना होगा। तो देखिए कैलकुलेटिव है थोड़ा सा, तो हमारे पास जो कैलकुलेशन ट्रिक्स है जो मैंने आपको पहले वीडियो में सिखा के रखा हुआ है उसको यूज करते हैं। अगर मैं 11 से काटूं तो यहाँ 9 बनेगा, ये बन जाएगा 108। एक बार और 9 से काटूं तो यहाँ 12 बन जाएगा, मतलब हमें जो वैल्यू निकालना है वो कहीं ना कहीं क्या है, 47 मल्टीप्लाइड बाय 12 इंटू 12, ये वाला 12 यहाँ से कैंसिल करने पर आ रहा है। अब देखिए यहाँ पर हम दो चीज़ों का यूज़ करेंगे, एक तो डिजिटल सम आप लगा सकते हो और यूनिट्स डिजिट यानी कि इकाई का अंक से भी आप कैलकुलेशन कर सकते हो। तो देखिए पहले इकाई का अंक लगाते हैं, ज़्यादा आसान होता है। इकाई का अंक लगाएंगे तो यहाँ 2 इंटू 2 यानी कि 4 आ रहा है और 4 में 7 को मल्टीप्लाई करेंगे तो कहीं ना कहीं 8 आएगा, मतलब यूनिट डिजिट आपका 8 बनना चाहिए। तो 8 यहाँ है, 8 यहाँ है, मतलब ये दोनों ऑप्शन तो गलत हो गए जहाँ 0 का आपका डिजिटल यूनिट डिजिट आ रहा है। अब सेकंड हम क्या कर सकते हैं, हम यहाँ पर डिजिटल सम चेक करें। तो डिजिटल सम अगर देखेंगे तो यहाँ 7 और 8 मतलब 15, 15 यानी कि 6 का डिजिटल सम इसमें बन रहा है, इसमें डिजिटल सम कितना बन रहा है 8 और 7 करोगे 15, 15 के बाद 6 और 6 यानी 12, तो 27, यानी कहीं ना कहीं यहाँ का जो डिजिटल सम है ये 9 आ रहा है। तो ऑप्शन देख वो सही होगा जिसमें यहाँ पर जो डिजिटल सम या 9 आए या 6 आए, उनमें से कोई एक होगा। तो देखिए यहाँ पर तो 2 का डिजिटल सम आ रहा है, इसमें 3 का डिजिटल सम और इसमें भी 3 का डिजिटल सम, मतलब कहीं ना कहीं 9 बन गया। तो 9 का डिजिटल सम 9 ही होता है, मतलब ये वाला ऑप्शन जो है गलत है, 6 7 6 8 वाला ऑप्शन सही होगा। तो पूरा का पूरा कैलकुलेशन नहीं करना है, पहले जो ट्रिक्स हमने देखा है कैलकुलेशन ट्रिक्स उसको आप लगा के देखिए। यूनिट डिजिट्स और डिजिटल सम ये दोनों के दोनों जो है आपके बहुत हेल्पफुल होते हैं कैलकुलेशन को आसान करने के लिए। चलिए नेक्स्ट सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर यहां दिया हुआ है, The total number of students in a school was 660. The ratio of boys and girls was 13:9. After some days 30 girls joined and some boys left the school. What is the ratio of the boys and girl, and the ratio of the new boys and the girls became 6:5. The number of boys who left the school was. अब देखिए यहाँ पर कुछ लड़कियों को जोड़ा भी जा रहा है और कुछ बॉयज को बाहर भी किया जा रहा है। तो लड़कियां कितने जोड़े गए वो तो बताया जा रहा है, लेकिन बॉयज कितने बाहर गए वो हमें निकालना है। ठीक है, हिंदी में एक बार पढ़ लेते हैं। एक स्कूल में विद्यार्थियों की कुल जो संख्या थी वो 660 थी। लड़के और लड़कियों की जो संख्या उसका अनुपात 13:9 था। तो कुछ दिनों बाद क्या हुआ, 30 लड़कियां जो है स्कूल में शामिल होती है और कुछ लड़कों को स्कूल से छोड़ दिया जाता है, छोड़ देते हैं। ठीक है, तो लड़के और लड़कियों का जो नया अनुपात है वो होता है 6:5 हो जाता है। तो स्कूल में छोड़ने वाले लड़कों की संख्या निकालना है। सबसे पहली बात स्टार्ट करते हैं यहां से कि 660 जो थे इसको हमें बॉयज और गर्ल्स में बांटना है। तो जाहिर सी बात है अगर यहाँ पर 13 और 9 है यानी कि कितने टोटल 22 है, 22 यूनिट्स जो है, 22 यूनिट यानी 22 यूनिट्स, दोनों को जोड़ोगे तो 22 यूनिट्स का वैल्यू इतना है। मतलब हम कहीं ना कहीं क्या मल्टीप्लाई कर रहे हैं, 30 मल्टीप्लाई कर रहे हैं, तभी तो इतना बनेगा ना। तो 13 में 30 मल्टीप्लाई करोगे तो 390 बॉयज होंगे, 9 में 30 मल्टीप्लाई करोगे तो 270 हमारे पास गर्ल्स थे इनिशियली, यानी शुरुआती तौर पे हमारे जो 660 स्टूडेंट्स हैं उसमें 390 बॉयज और 270 गर्ल्स थे। ठीक, इसमें क्या हुआ, तो इसमें पहली बात यह कही गई कि इसमें कुछ लड़कियां जुड़ी। कितनी लड़कियां जुड़ी, तो 30 लड़कियां जुड़ी। जैसे ही 30 लड़कियां जुड़ेंगी तो यहां पर जो टोटल बनेगा वो बनेगा 300। कुछ बॉयज यहां से माइनस हुए, कितने हुए वो हमें निकालने को कहा गया सवाल में, लेकिन ये जरूर दिया है कि जैसे ये बॉयज निकल जाते हैं माइनस कितने होते हैं वो फाइंड करना था। ratio जो बन जाता है इसके बाद वो बन जाता है 6:5 का। अब आप खुद ही बताइए, जब हमने यहां पर 6:5 जैसे ही लिखा तो ये 5 में कितना मल्टीप्लाई हो रहा है, 60 मल्टीप्लाई हो रहा है, तभी तो ये हुआ। मतलब जो बॉयज बाद में रिमेनिंग रहे होंगे वो भी इसमें 60 मल्टीप्लाई करोगे तो 360 बॉयज रहे होंगे। तो अगर पहले 390 बॉयज है अब 360 हो गए, मतलब हमने कितने बॉयज माइनस किए तो 30 बॉयज हमने माइनस किए हैं। यही सवाल हमसे पूछ रहा था कि कितने बॉयज बाहर गए, तो 30 बॉयज यहां से बाहर गए। क्लियर है सवाल? इस तरीके से हमें ध्यान उस पर देना है जो चीजें बदल नहीं रही है। यहाँ दोनों बदल रहा था तो पहले गर्ल्स को मैंने ऐड किया तो इतना आया। ratio इम्बैलेंस है क्योंकि 6:5 है, तो अगर 5 बराबर इतना है तो 6 बराबर इतना होना था। तो ये ratio को बैलेंस करके हमने यहाँ पर 360 बॉयज निकाला। अगर पहले 390 बॉयज थे, इसका मतलब 30 बॉयज ऐसे होंगे जो स्कूल को छोड़ के गए थे। यही हमारा उत्तर होगा। ठीक है, चलिए अगला सवाल देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर दिया हुआ है। A sum is distributed between A, B, C in the ratio 9:6:11. If A gives 500 rupees from his share to C, the ratio of ABC will become 4:3:6. What is the sum of the share of B and C in the beginning? ठीक है, एक ABC में हमें के बीच में हमें बांटना है कुछ रुपए को, कुछ राशि को रुपए में, जो कि 9:6:11 में अनुपात में वितरित होना चाहिए था। यदि A अपने हिस्से से C को 500 रुपए दे देता है तो ABC का जो शेयर है वो हो जाता है 4:2, यानी 4:3:6 में हो जाता है। तो शुरुआती दौर पे B और C के शेयरों का योगफल क्या है ये हमें निकालना है। सबसे पहली बात, जब A अनुपात B अनुपात C थे शुरुआती दौर पे, जो पैसा हमें बांटना था वो बांटना था 9:6:11 में। लेकिन A क्या करता है, दानवीर, उसने क्या किया, यहां से कुछ पैसे निकाल के यहां दे दिया। तो ABC को जो मिला वो किस ratio में मिला, 4:3:6 में मिला। सबसे पहली बात, जो अलग अलग अनुपात होते हैं उसमें बात एक ही होनी चाहिए, बात एक ही होनी चाहिए। जैसे ही मैं 4, 3 और 6 को जोड़ता हूं तो यहां 13 आ रहा है, 6, 9 और 11 को जोड़ता हूं तो यहां पर आपका लगभग 25 आ रहा है, 26 आ रहा है, तो जस्ट उसका दुगना है, मतलब ये दुगना होना चाहिए। या फिर आप ऐसे भी देखिए कि B का इसमें चेंज कैसे हो सकता है, B अगर यहाँ 6 है तो यहाँ 3 कैसे हो सकता है, मतलब ये बैलेंस्ड नहीं है ratio. तो पहला स्टेप है हमेशा अलग अलग ratio से एक ही बात मनवाना। तो ये दो अलग अलग बातें कह रहे हैं, ये पहला वाला जो ratio है दूसरे वाले ratio का दुगना है, तो कहीं ना कहीं इसे भी दुगना करना होगा। तो मैं तीनों में 2 से मल्टीप्लाई कर लेता हूं तो ये दुगना हो जाएगा। मतलब बाद का जो ratio है वो होना चाहिए 8:6:12। ये वाला जो ratio था ये गलत था कहीं ना कहीं, ठीक। तो मैं पहले वाले सेकंड वाले ratio को अब हटा देता हूं, ये आपका 8:6:9। अब आप खुद ही देखिए कि अगर ए को पहले 9 मिल रहा था तो अब यहां पर जब उसने कुछ पैसे बांट दिए सी को तो यहां पर 1 कम हुआ और यहां पर सी का जो शेयर है वो कहीं ना कहीं यहां पर 1 बढ़ गया। मतलब ऐसा कह सकते हैं कि ए ने अपने हिस्से से 1 यूनिट निकाल के बी के हिस्से में डाल दिया और सवाल में इस 1 यूनिट का वैल्यू जो है वो दिया हुआ है रुपीज 500, 500 रुपया, ठीक है। अब पूछ ये रहा था कि बी और सी को टोटल शुरुआती दौर पे कितने मिले, तो शुरुआती दौर पे बी और सी को जोड़ेंगे तो कितना आ रहा है, 17 आ रहा है। अगर 1 बराबर 500 है तो 17 बराबर 8500, 8500 रुपीज हो जाएगा। क्लियर है? मतलब ए जो है इस सवाल का सही उत्तर है। यहां तक आपको मेरी बातें समझ में आ गई होगी, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ दिया हुआ है the ratio of two numbers is 3:5। If 8 is added to the first and 7 is added 7 to the second, then the ratio becomes 2:3। What will be the ratio if 6 is added to each? ठीक, दो संख्याओं का अनुपात जो है 3:5 है। यदि 8 को पहले में और 7 को दूसरे में जोड़ा जाता है तो अनुपात क्या होता है, 2:3 हो जाता है। यदि प्रत्येक में 6 को जोड़ा जाए तो अनुपात क्या होगा। देखिए ये जो सवाल है ये आपके क्रॉस प्रोडक्ट से रिलेटेड है, तो आप लोग हेडिंग डाल सकते हैं क्रॉस प्रोडक्ट, क्रॉस प्रोडक्ट। ठीक है, अभी तक हम देख रहे थे कि एक वैल्यू चेंज हो रहा है तो क्या करना है, लेकिन यहां पर दो अनुपातों में दोनों वैल्यूज चेंज हो रही है, तो यहां पर क्या हमें किस तरीके से इस सवाल को लगाना है वो मैं आपको अभी बताऊंगा। पहले मैं डायरेक्ट बता देता हूं कि कैसे सॉल्व करना है, फिर मैं उसके बारे में चर्चा करूंगा कि ऐसा हो रहा है तो क्यों हो रहा है। ठीक है, दोनों चीजों के ऊपर डिस्कशन होगा। करना क्या इस तरीके के सवाल में, इनिशियल जो ratio था वो था 3:5 और जोड़ने घटाने के बाद जो ratio बना वो बना 2:3 का। कितना जोड़ा गया है घटाया गया, हमने जोड़ा पहले वाले में 8 जोड़ा और दूसरे वाले में हमने 7 जोड़ा, 7 जोड़ा। ठीक, तो इस तरीके से आपको सबसे पहले लिखना है। ठीक, मैं एक बार फिर से रिपीट कर देता हूं। शुरुआती दौर में जो पहला ratio है वो लिखेंगे, ratio में जो भी चेंजेस हमने किया उसके बाद वाले ratio को सेकेंड लाइन पे लिखना, और जो जुड़ रहा है ये घट रहा है, यानी जैसे पहले वाले में 8 जुड़ा दूसरे वाले में 3 जुड़ा, तो यहाँ पे +8 +7 होगा। अगर माइनस हो रहा है तो माइनस लिखना होगा, लेकिन यहाँ दोनों प्लस थे इसलिए मैंने दोनों प्लस लिखा। अब करना क्या है, इस तरीके से मल्टीप्लाई करना है, 3 × 3 2 × 5, 3 × 3 हो गया 9, 3 × 3 कितना हो गया 9, 2 × 5 कितना हो गया 10, तो 9 - 10 करोगे तो कितना आ रहा है, माइनस का 1 यूनिट। ये बराबर हो जाएगा नीचे वाले में जो क्रॉस प्रोडक्ट आ रहा है, 2 × 7 करोगे 14 और 8 × 3 करोगे तो माइनस का 24। इस तरीके से आपको माइनस करना है क्रॉस प्रोडक्ट से, तो ये माइनस का 10 आ रहा है। मतलब जो एक यूनिट है ये 10 के बराबर है, एक यूनिट जो है वो 10 यूनिट के बराबर है। तो हमसे ये पूछ रहा था अगर हम पहले वाले ratio में दोनों में 6 जोड़ देते तो क्या आएगा। ये एक यूनिट जो होता है, ये एक यूनिट जो होता है हमेशा पहले वाले ratio के करस्पॉन्डिंग होता है, पहले वाले ratio के, मतलब शुरुआती दौर पे ये दोनों वैल्यूज जो थे वो थे 30 और 50, 30 और 50। सवाल ये पूछ रहा है कि अगर हम दोनों में 6 जोड़ देते हैं यानी 6 जोड़ देते हैं, तो अगर मैं इसमें भी 6 जोड़ दूं इसमें भी 6 जोड़ दूं तो ये बन जाएगा 36, ये बन जाएगा 56, 56। ठीक, अब इसका अनुपात हमसे पूछ रहा था तो 4 से काट लेते हैं, 4 से काटोगे तो यहाँ 9 आएगा, यहाँ पे 14 आएगा, तो हमारा जो ratio बन गया वो डी जो है सवाल का सही उत्तर है। क्लियर है? चलिए अब ऐसा हो क्यों रहा है उसके बारे में थोड़ा सा डिस्कशन करेंगे कि मैंने अभी जो कैलकुलेशन किया, कई लोग को डाउट होता है सर ऐसा कैलकुलेशन कर तो दिए लेकिन क्यों हो रहा है, ठीक है। तो वो क्यों वाले जो लोग हैं वो भी समझ के रखें, और समझना अच्छी बात भी होती है क्योंकि अगर एक बार समझ के हम सारी चीज़ों को करें, यानी माइक्रोस्कोपिक नॉलेज जब रहता है तब हम माइक्रोस्कोपिक चीज़ों को भी बहुत अच्छे से कर सकते हैं। तो छोटी छोटी चीज़ें ऐसा हो रहा है तो क्यों हो रहा है उसके बारे में डिस्कशन कर लेते हैं। देखिए, तो क्रॉस प्रोडक्ट जो मैंने बताया उसमें हमेशा इसका यानी प्रारंभिक मूल्यों का हमारे पास क्या होता है, अनुपात दिया होता है, यानी इसका हमें ratio दिया रहता है प्रारंभिक मूल्यों का, और साथ ही साथ ये अंतिम मूल्यों का यानी कि जो फाइनल वैल्यू है उसका ratio दिया रहता है, और जो चेंज हो रहा है इसका हमें क्वांटिटी दिया रहता है, इसका हमें क्वांटिटी दिया रहता है। कैसे पहचानना है क्रॉस प्रोडक्ट के सवाल को? प्रारंभिक मूल्यों का अनुपात यानी ratio दिया होगा, फाइनल वैल्यूज यानी अंतिम मूल्यों का भी अनुपात दिया होगा, और बीच में कुछ चेंज हो रहा होगा, इस परिवर्तन जो है क्वांटिटी में दिया रहता है, यानी कि प्लस भी हो सकता है वैल्यू और माइनस भी हो सकता है वैल्यू, ठीक। तो हम क्या करेंगे, देखिए इस तरीके से हमने अरेंज कर दिया था, इनिशियल वैल्यू को ए बी, ए अनुपात बी और प्रारंभिक मूल्य था, तो ये क्वांटिटी 1 क्वांटिटी 2 जो है वो ए अनुपात बी में है। बाद में इसमें हमने प्लस वाई किया, प्लस जेड किया, इसमें चेंज किया तो फाइनल वैल्यू आ गया। तो अरेंज इस तरीके से करना है, इनिशियल ratio, फाइनल ratio और जो चेंज हो रहा है। तो आप खुद ही बताइए, क्या अगर मैं इस पहले ratio को मान लेता हूं x, तो यहाँ मतलब x से इसको मल्टीप्लाई करके जो क्वांटिटी है Q1 quantity को मैं मान लेता हूं AX और Q2 quantity को मैं मान लेता हूं BX। ये प्रारंभिक वैल्यू है। जैसे ही मैं इसमें प्लस वाई और प्लस जेड करता हूं तो यहां पर वैल्यू प्लस वाई बन जाएगा, ये आपका फाइनल क्वांटिटी बन जाएगा और ये प्लस जेड बन जाएगा। इन दोनों का जो अनुपात है वो C:D में है, मतलब कि कहीं ना कहीं जो वैल्यू है वो इस तरीके से AX plus Y divided by BX plus Z बराबर है C by D के, ऐसा लिख सकते हैं कि नहीं, क्योंकि यह अनुपात इसके अनुपात में है। यहां से जब आप x को सॉल्व करने जाएंगे तो कहीं ना कहीं d यहां जाएगा और ये bx plus c यहां जाएगा, तो जो ratio बनेगा वो बनेगा a dx plus y d, ठीक है, बराबर है b c x plus z c। अगर x वाले चीजों को मैं एक तरफ ले आऊं और y d वाले चीजों को एक तरफ ले जाऊं तो यहां आ जाएगा a d minus of b c बराबर है z c minus of y d। यानी कहने का मतलब क्या हुआ कि जो x है ना, जो हमने एज्यूम किया था, इस x का वैल्यू क्या है, तो यह है z c minus of y d divided by हम क्या कर रहे हैं तो a d minus of BC, ठीक। तो YC यानी देखिए अब यह हुआ क्या, यहाँ पे मेरी पेन जहां जहां जाएगी उसके ऊपर ध्यान देना। ZC मतलब यहां से यहां मल्टीप्लाई, माइनस में YD मतलब यहां से यहां मल्टीप्लाई, यही हमने किया था दूसरे वाले केस में। और AD का मतलब यहां से यहां मल्टीप्लाई, BC मतलब यहां से यहां मल्टीप्लाई। तो जैसे ही हम ये प्रक्रिया करते हैं, यहां का क्रॉस प्रोडक्ट डिवाइडेड बाय यहां वाले क्रॉस प्रोडक्ट को जब डिवाइड करते हैं तो x निकल के आता है। और x क्या था, तो x को हमने पहले शुरुआती दौर पे किस पे मल्टीप्लाई किया था, यहां वाले ratio में मल्टीप्लाई किया। तो मैंने आपको पहले भी बताया कि हम क्या करेंगे, हम हमेशा x के जगह 1 ले लेंगे। तो 1 मैंने मान लिया था, तो वो जो ratio मैंने 1 निकाला, मैंने आपको बताया वो पहले वाले ratio के करस्पॉन्डिंग में होता है, यानी कि आपको पहला ratio के लिए ही 1 मल्टीप्लाई करके एग्जैक्ट वैल्यू निकालना है कि टोटल वैल्यू क्या था। क्लियर? तो AX था पहला वैल्यू, तो क्वांटिटी में जब AX निकालना होगा तो आपको x के जगह यही तो डालना होगा जो 1 का वैल्यू आ रहा है। क्लियर है? अब आपको समझ में आ गया कि मैंने जो कैलकुलेशन किया, शॉर्ट ट्रिक किया, तो ऐसा क्यों किया। ठीक है, लगाना तो हमको शॉर्ट ट्रिक के तरीके से ही है, लेकिन ये अंडरस्टैंडिंग जरूरी है कि मैं ऐसा कर रहा हूं तो क्यों कर रहा हूं। ठीक, चलिए सारी चीजें आपको डिटेल में बताई जा रही है, तो इसलिए अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है लाइक करें, क्योंकि आपके लाइक से हमारा मोटिवेशन बढ़ता है कि हम आपको और बेहतर कंटेंट प्रोवाइड करें। ठीक, शेयर करें दोस्तों के साथ, सब्सक्राइब करें चैनल को। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ दिया हुआ है in a regiment the ratio of the number of officers and soldiers was 3:31 before the battle. In the battle 6 officers and 22 officers were killed and the ratio becomes 1:13. Find the number of officers in the regiment before the battle. किसी रेजिमेंट में युद्ध के पहले अफसरों का जवानों के साथ जो अनुपात था वो 3:31 का था। युद्ध में क्या हुआ तो 6 अफसर और 22 जवान मारे गए, तो यह अनुपात जो हो गया वो 1:13 का हो गया। तो युद्ध से पहले रेजिमेंट में कितने अफसर थे उसकी संख्या हमें ज्ञात करनी है। तो यहां पर देखिए ऑफिसर है और सोल्जर्स है, इसका ratio पहले बोला हुआ है कि 3:31 का है। बाद में जब युद्ध हो गया उसके बाद जो फाइनल ratio बना वो बन गया 1:13 का। और जब युद्ध हो रहा था, वॉर जो चल रही थी, उसमें 6 लोग मारे गए थे, यानी -6 हुआ इनिशियल ratio में, -6 ऑफिसर्स हुए, और जो सोल्जर्स थे वो कहीं ना कहीं 22 माइनस हुए, माइनस का 22 हुए। ठीक, तो यहाँ पर अब आपको क्रॉस प्रोडक्ट लगाना होगा। तो क्रॉस प्रोडक्ट लगाना है, कैसे लगाना है, 3 × 13 माइनस 1 × 31, तो 39 माइनस 31 यानी 8 यूनिट। 1 × 22 करोगे तो माइनस का 22 आएगा, माइनस ऑफ माइनस करोगे तो प्लस हो जाएगा, प्लस का 78, और 78 में इतना माइनस करना मतलब यहाँ 6 और यहाँ 56 आना, यानी 8 यूनिट बराबर 56 यूनिट है, तो 1 यूनिट बराबर 7 हो जाएगा। अब ये 1 यूनिट किसके करस्पॉन्डिंग है, तो पहले वाले ratio के करस्पॉन्डिंग है, दूसरे वाले ratio के करस्पॉन्डिंग नहीं है। मैं आपको इस तरीके के सवाल भी कराऊंगा कि माइनस होने के बाद वाले वैल्यू को कैसे निकालना है। पहले ये समझिए कि ये जो 1 यूनिट है वो किसके बराबर है, पहले वाले के बराबर है। अब युद्ध से पहले अफसरों की संख्या हमें निकालनी है, तो अगर 1 बराबर 7 है तो 3 बराबर कितना हो जाएगा, 3 में 7 मल्टीप्लाई कर लो तो 21 ऑफिसर्स थे बैटल के पहले यानी युद्ध के पहले। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहां पर हम ये देखेंगे कि फाइनल वैल्यू को कैसे निकालना है। पिछले वाले सवाल में हमने क्या किया कि इनिशियल वैल्यू को कैसे निकालना था, अब फाइनल वैल्यू को कैसे निकालना है उसके बारे में थोड़ा सा चर्चा कर लेते हैं। Bunty had some candies and chewing gums in the ratio 7:30 13. After he had eaten 8 candies and 11 chewing gums, the ratio became 1:2. How many candies does he have now? तो बंटी के पास मिठाई के डब्बे में कैंडीज और च्युइंगम है, इसमें जो अनुपात है ये 7:13 का है। उसने क्या किया, 8 कैंडीज और 11 च्युइंगम्स खा गए और खा लेने के बाद अनुपात 1:2 का रहा। तो उसके पास अब कितनी कैंडीज है निकालना है। तो दो चीजें हैं बंटी के पास, एक तो है कैंडीज, दूसरा है च्युइंगम। ठीक, ये दो चीजें हैं। तो शुरुआती तौर पे इसके पास जो ratio है वो 7:13 का है। बाद में जो ratio हो जाता है इसको खाने के बाद वो बनता है 1:2 का। दिया ये गया है कि वो 8 कैंडीज खा जाता है, माइनस का 8, यानी कि कम हो रहा है ना, चेंज हो रहा है तो माइनस होगा यहाँ, और वो 11 च्युइंगम भी खा लेता है, मतलब 11 च्युइंगम्स जो है वो कम हो जाएंगे। तो आइए इसमें क्रॉस प्रोडक्ट लगाते हैं। 7 2 ज़ा 14 माइनस 13 करोगे तो 1 आएगा, 1 इंटू माइनस 11 करोगे तो माइनस 11 आएगा, माइनस 8 इंटू माइनस 8 इंटू 2 करोगे तो 16 आएगा माइनस का, तो माइनस 11 माइनस माइनस 16, यानी देखिए माइनस 11 माइनस ऑफ माइनस 16 करने पर प्लस 16 होता है, मतलब कि टोटल यहाँ 5 है, मतलब 1 बराबर 5 यूनिट। अब सवाल में ये पूछा जा रहा है उसके पास अब कितनी कैंडीज है, मतलब पहले कुछ कैंडीज थे, अब उसने 8 कैंडीज खा लिए तो अब कितने कैंडीज हुए। तो इसलिए मैं कई बार रिपीट किया। तो जो ये 1 यूनिट है ना, ये 1 यूनिट पहले वाले के बराबर बताता है। मतलब यहां पर अगर मैं 5 मल्टीप्लाई करूं तो पहले उसके पास 35 कैंडीज थे, जिसमें से वो 8 कैंडीज खा गया, 8 माइनस करके आपको जो वैल्यूज बचेगा वो 27 कैंडीज होंगे, ठीक, 27। ये गलती मत कर देना कि 1 बराबर 5 है तो ये वाला 1 बराबर 5 है, ऐसी गलती मत करना, ठीक, क्योंकि ये जो एक अनुपात जो है वो एक अनुपात corresponding to the initial value है, यानी कि प्रारंभिक मूल्य में जो अनुपात है उसके बराबर है। अगर आपसे ये पूछ लेता है कि बाद में उसके पास कितने कैंडीज हुए, तो पहले आपको एक से शुरुआती दौर पे कितने थे वो निकालने होंगे, यानी यहाँ पर 7, तो 7 बराबर 35 हो गया क्योंकि 1 बराबर 5। फिर इस 8 कैंडीज को उसमें से माइनस करके निकालना होगा कि अब उसके पास 27 कैंडीज है। क्लियर है? चलिए, तो ये तो हो गई कुछ क्रॉस प्रोडक्ट की बातें। ये एक इंपॉर्टेंट पैटर्न है जो कॉइन्स से रिलेटेड जो होता है। चलिए ठीक है, उसके पहले ये वाला सवाल देखते हैं। If there are three numbers in the ratio 3:2:5 such that the sum of the squares are equal to 1862, which will be the middle number? तो देखिए तीन संख्या है जिसका अनुपात 3:2:5 के अनुपात में, इन तीन संख्या के इस तरीके इस तरीके से है कि उसके वर्गों का योग जो है वो 1862 के बराबर है। तो हमें निकालना है कि बीच वाली संख्या कितनी है। तो देखिए यहाँ पर अब x लेना जरूरी हो जाता है, इसलिए जरूरी हो जाता है क्योंकि जब हम वर्ग करते हैं तो वहां पर x जो है वो डबल हो जाता है, यानी दो बार मल्टीप्लाई होता है, तो इसलिए थोड़ा सा गलती होने की चांसेस है। इसलिए हम a, b और c जो कि 3, 2, 5 के अनुपात में थे, इसमें एक बार x को मल्टीप्लाई कर लेंगे। तो इसके वर्गों का स्क्वायर मतलब 3x का स्क्वायर प्लस 2x का स्क्वायर प्लस 5x का स्क्वायर, मतलब ये कितना हो जाएगा, ये आपका बन जाएगा 9 प्लस यहां से 4 प्लस यहां से 25, और x square को मैं इकट्ठा एक बार लिख लेता हूं इस तरीके से, तो 13 और ये बन जाएगा 38x square. 38x square का वैल्यू दिया हुआ है 1862, तो अगर मैं इसको 2 से काटूं तो यहां 19 बचेगा, ये बन जाएगा आपका 9 931, ठीक है। और ये आपके 950 से कम है, मतलब 49 बार कटेगा, 19 से कम है ना, 950 से कटता तो पूरा 50 आता, एक कम है तो ये 49 बार कटेगा, मतलब x जो है, x का स्क्वायर जो है वो 49 है, 49 का मतलब 7 का स्क्वायर, तो x बराबर 7 हो जाएगा। तो ये गलती हो जाती है कभी कभी कि यहाँ पर एक यूनिट जब 7 आया वो एक यूनिट नहीं है, वो एक का स्क्वायर है, x का स्क्वायर है, इसलिए इस तरीके के जब वर्ग वाले सवाल होते हैं तो x लेकर सॉल्व करिए, नहीं तो गलती होने के चांस होती है। अब बीच की संख्या निकालनी थी जो कि b है, और बीच की संख्या हमारे हिसाब से कितना है तो 2x है, तो b का वैल्यू हो जाएगा दुगना 7 का, यानी 2 × 7, जो कि कितना है तो 14 है, ठीक, 14। तो b जो है सवाल का सही उत्तर होगा, ठीक। I hope ये भी आपको समझ में आया होगा कि जब भी वर्गों के रिलेटेड सवाल है तो आप x लेकर करें, क्योंकि यहाँ कंफ्यूजन हो सकता है, गलती होने के चांसेस होते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है, two bottles contain acid and water in the ratio 2:1, 3 and 1:2। These are mixed in the ratio 1:2 1:3 sorry. What is the ratio of the acid and mixture water in the new mixture? ठीक है, दो बोतलें हैं जिसमें क्रमशः 2:3 और 1:3 के अनुपात में अम्ल और जल है, यानी एसिड वाटर है। इन्हें हमें 1:3 में मिलाना है, मिला दिया जाता है, तो बताइए मिश्रण में अम्ल और जल का अनुपात क्या है। देखिए ये जो सवाल है ये मिक्सर से रिलेटेड सवाल है, लेकिन ये भरपूर यहाँ पर जो ratio है उसके ही एप्लीकेशन बेस्ड सवाल है, ठीक है। तो इस तरीके के क्वेश्चन को कैसे हमें सॉल्व करना है, इस तरीके का सवाल मैं आपको वहां मिक्सचर एलिगेशन में भी कराऊंगा एक बार फिर से, तो वहां पर भी हम एक अप्रोच देखेंगे। अभी मैं आपको यहाँ पर ratio के अप्रोच से इसको समझाना चाहता हूं, तो आइए समझते हैं। एसिड और वाटर जो है ये पहले वाले में, यानी पहला जो हमारे पास मिक्सचर है उसमें 2:3 के ratio में है। दूसरा वाला जो हमारे पास मिक्सचर है इसमें ये 1:2 के ratio में है। अब सवाल ये कह रहा है कि पहले वाले का और दूसरे वाले का जो है इसको हमें 1:3 के यूनिट में मिलाना है, मतलब पहले वाले का अगर 1 लीटर ले रहे हो तो दूसरे वाले का 3 लीटर लेना है और उसके बाद इसे मिलाना है।
जब भी इस तरीके का सवाल बनता है कि इन दोनों को मिलाने के बाद क्या ratio मिला, तो कई बार आदत ये होती है कि इन दोनों को जोड़ दो, इन दोनों को जोड़ दो। जोड़ना तो है अल्टीमेटली, लेकिन उसके पहले किस अनुपात में जोड़ना है, यानी एक पहले वाले का 1 लीटर तो दूसरे वाले का 3 लीटर। ये बैलेंसिंग ऑफ ratio इंपॉर्टेंट है। पहले अगर ये बैलेंस्ड है तो आप डायरेक्टली जोड़ सकते हो, लेकिन अगर आपने ये बैलेंस किए बगैर डायरेक्टली जोड़ दिया तो फिर ये कहीं ना कहीं गलत होगा। तो पहला काम है कि जिस ratio में मिल रहा है, यानी पहले वाले का 1 लीटर और दूसरे वाले का 3 लीटर, इसको पहले बैलेंस करिए। तो देखिए कैसे बैलेंस होता है उसके बारे में मैं थोड़ा सा डिस्कशन कर लेता हूं। सबसे पहली बात, अगर मैं 2 और 3 को जोड़ूं तो आएगा 5, 1 और 2 को जोड़ूं तो बनेगा 3। ठीक है, अगर हम इसको डायरेक्टली जोड़ते हैं, मतलब 2 और 1 को जोड़ के यहाँ 3 लिख दिया, 3 और 2 को जोड़ के यहाँ 5 लिख दिया, तो ये गलत हो जाएगा, क्योंकि हमने यहाँ पर क्या किया, पहले वाले का 5 लीटर और दूसरे वाले का 3 लीटर मिलाया। हालांकि मिलाना क्या था, पहले वाले का 1 और दूसरे वाले का 3। क्लियर। तो सबसे पहला काम है, फर्स्ट स्टेप ये होगा कि हम इसको इक्वल करें। इक्वल करने का मतलब ये है कि ये 3 5 था तो इसको भी 3 बनाए, यानी इसको भी 15 बनाए, दूसरे वाले को भी 15 बनाए। तो पहला स्टेप है कि इसको इक्वल करना। तो मैं यहाँ पे क्या करूंगा, 3 और 5 मल्टीप्लाई कर लेते हैं। जैसे ही मैं 3 और 5 मल्टीप्लाई करूंगा तो ये वाला जो वैल्यू है ये भी 15 बन जाएगा, दूसरा वैल्यू भी 15 बन जाएगा, क्योंकि देखिए 3 मल्टीप्लाई करने पर ये कितना हुआ, ये बनेगा आपका 6, बनेगा 9, 6 प्लस 9 15 हो गया। 5 मल्टीप्लाई करने पर ये 5 बनेगा, ये 10 बनेगा, 5 प्लस 10 भी 15 हो गया, तो 5 इंटू 3 यानी टोटल अब 15 15 है, यानी जितना हमने पहले वाले का लिया उतना ही हमने दूसरे वाले का लिया, ये तो इक्वल हो गए। लेकिन हमें इक्वल थोड़ी करना था, हमें इसको 1:3 ratio में यानी 1:3 में मिलाना है। तो एक बार और ये जो ratio है इसको मल्टीप्लाई कर लेंगे, जो भी ratio आपको दिया हुआ है अगला, क्योंकि आप पहले वाले में 1 था तो लिखो ना लिखो बात एक ही है, लेकिन दूसरे वाले में 3 लीटर। तो अब ये जो टोटल है, पहले वाले का हम ले रहे हैं 15 लीटर और दूसरे वाले का हम ले रहे हैं 45 लीटर। कहीं ना कहीं 15 और 45 जो है वो 1:3 के ratio में, तो अब ratio बैलेंस्ड हो जाएगा। जैसे ही आप इसको ये सारी चीजें उसमें मल्टीप्लाई करेंगे ratio बैलेंस हो जाएगा, फिर आप ऐड कर सकते हैं। ठीक, कहने का मतलब क्या है कि पहले वाले में हमें जो मल्टीप्लाई करना है वो मल्टीप्लिकेशन है ये दोनों का और दूसरे वाले में इन दोनों का। तो एक बार फिर से मैं यहां पे लिखता हूं कि एसिड और वाटर जो है वो पहले वाले में कितना है, फर्स्ट वाले में कितना है, तो यहां पर 3 मल्टीप्लाई करने पर ये 6 बनेगा और ये 9 बन जाएगा। दूसरे वाले की अगर बात करूं तो 15 मल्टीप्लाई करना है, यानी सेकंड वाले में 15 आपका एसिड है और 30 आपका वाटर है। अब आप इसको जोड़ दीजिए, जोड़ने पर आपका उत्तर बिल्कुल सही आएगा। इसको जोड़ेंगे तो 21 आ रहा है, इसको जोड़ेंगे तो यहाँ 39 आ रहा है। ठीक, तो अगर इसका ratio निकाला जाए तो ये बन जाएगा आपका 7 और ये बन जाएगा 13, मतलब एसिड वाटर का जो ratio है वो 7 और 13 का है, यानी ए जो है सवाल का सही उत्तर है, ऑप्शन ए 7:13। ठीक, चलिए, यहाँ दिया हुआ है there are 3 bottles of mixture of syrup and water in the ratio 2:3, 3:4 and 7:5। 10 litres of the first and 21 litres of the second bottle are taken. How much quantity from the third bottle is to be taken so that the final mixture are in the ratio 1:1। ठीक, तो बहुत अच्छा सवाल है, इसको सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। यहाँ दिया हुआ है कि सिरप और पानी था, इसमें 3 बोतलें थी जिसमें मिश्रण का अनुपात क्रमशः 2:3 है। ये इसको करेक्ट करिएगा, यहाँ थोड़ा सा टाइपिंग एरर है, ये 2:3 है, कॉमा 3:4 और 7:5 है। ठीक है, इसमें क्या दिया गया कि 10 लीटर पहले और 21 लीटर दूसरे बोतल का ली जाती है, तो तीसरे बोतल का इसमें कितनी मात्रा और लेनी चाहिए ताकि बोतल में, तीनों बोतल में अंतिम जो मिश्रण बना उससे, तीनों बोतल को मिलाकर जो अंतिम मिश्रण बना उसमें 1:1 का अनुपात है सिरप और पानी का। तो बहुत अच्छा सवाल है, इसको सॉल्व करते हैं, लेकिन बहुत आसानी से हम समझेंगे, कुछ भी इसमें डिफिकल्ट नहीं है, आपको समझ में आ जाएगा बहुत अच्छे से। 3 बोतल है हमारे पास, 1 है, 2 है और 3 है। ठीक है, पहले वाले का हमने कितना लिया तो 10 लीटर लिया, 10 लीटर्स। दूसरे वाले का कितना लिया तो 21 लीटर लिया, और तीसरे वाले के साथ इसको मिला दिया तो टोटल जो ratio बना वो हमको दिया हुआ है। तो सिरप और वाटर का जो ratio है, पहले वाले में है 2:3 का, दूसरे वाले में 3:4 का, तीसरे वाले में 7:5 का ratio है, और टोटल मिलाने के बाद जो ratio बन रहा है 1:1 का। 1:1 का ratio का मतलब आप सब जानते हैं कि जितना सिरप है उतना ही वाटर होना चाहिए। ठीक, तो बहुत अच्छे से इसको समझेंगे। सबसे पहली बात आप ये बताइए कि अगर आप 10 लीटर मिला रहे हैं और यहाँ 2:3 में बट रहा है तो 2 बराबर कितना, 3 बराबर कितना, टोटल 5 है, 5 बराबर इतना है, मतलब यहाँ से हमने 4 लीटर सिरप लिया हुआ और 6 लीटर हमने पानी लिया हुआ। ये आपको समझ में आ जाना चाहिए क्योंकि हम कई बार देख चुके हैं कि अगर ये 2:3 है तो 5 बराबर 10 लीटर, मतलब 1 बराबर 2 लीटर, तो 2 बराबर 4 लीटर और 3 बराबर 6 लीटर, यानी 4 उसमें सिरप है, 6 उसमें वाटर है। ठीक है, ये तो आपको समझ में आ गया। अब यहाँ 3 और 7 4 है, तो आप देख रहे होंगे कि इसको जोड़ने पर 7 है, 7 बराबर इतना आ रहा है, मतलब 1 बराबर 3 है, मतलब ये जो 3 था इस 3 की जगह कितना लिख सकते हैं, 9 लीटर, और दूसरे वाले को अगर जोड़ लेते हैं तो ये बन जाएगा आपका 12 लीटर। अब जैसे ही आप इस चीज को देखते हैं, तीसरे वाले को लेने के पहले, पहले और दूसरे का यदि मैं योगफल करूं, मतलब 13 लीटर मेरे पास सिरप है और 18 लीटर जो है मेरे पास पानी है, मतलब कि इन दोनों में जो डिफरेंस है वो डिफरेंस है 5 लीटर का। कितने का डिफरेंस, 5 लीटर का। ठीक, जैसे इन दोनों में डिफरेंस 5 लीटर का है, आप ये पूछ रहा है कि इसको कितना लिया जाए। आप देखिए कि इन दोनों में डिफरेंस कितने का, इन दोनों में डिफरेंस है 2 का, इन दोनों में कितने का डिफरेंस है, 2 का। अब सवाल तो ये बनाना है ना कि यहां पर जब इसको पूरा मिला देते हैं तो डिफरेंस कुछ होना नहीं चाहिए, यानी जितना आपका सिरप उतना आपका पानी।
जब यहां तक की बात करी जा रही है, यानी पहले और दूसरे की बात करी जा रही है, तो यहां पर वाटर 5 लीटर ज्यादा है और जो अनुपात दिया हुआ है उसमें सिर्फ 2 यूनिट ज्यादा है, तो ये दोनों बराबर होना चाहिए। यानी अगर पहले वाले में 5 लीटर ज्यादा हो गया तो हमें ऐसा अनुपात बनाना होगा जिसमें सिर्फ 5 लीटर ज्यादा हो, यानी कि पहले और दूसरे को मिलाने पर अगर पानी 5 लीटर ज्यादा है तो तीसरे वाले में इस तरीके का अनुपात होना चाहिए कि उसमें सिर्फ 5 लीटर ज्यादा होना चाहिए। तो मैं क्या करूंगा, इसका जो 2 यूनिट है तीसरे वाले में ratio में जो 2 यूनिट डिफरेंस निकल के आ रहा है, ये 2 यूनिट को मैं 5 लीटर के बराबर कर दूंगा। तो टोटल कितना हुआ, 7 + 5, टोटल 7 + 5 है यानी 12। तो आप खुद ही बताइए कि अगर 2 बराबर 5 लीटर है, इस ratio में 2 यूनिट का मतलब 5 है लीटर, तो टोटल 12 बराबर कितना हो जाएगा, 5 डिवाइडेड बाय 2, यानी 1 बराबर 2.5 लीटर मल्टीप्लाइड बाय 12, तो ये हो जाएगा आपका 6, यानी कि 30 लीटर। मतलब तीसरे वाले का हमें क्या करना होगा, तीसरे वाले का हमें 30 लीटर लेना होगा, और जैसे ही आप 30 लीटर लोगे और इसको मिला दोगे तो पूरा का पूरा 1:1 का ratio बनेगा। ठीक है, आशा करता हूं आपको यह सवाल अच्छा लगा होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और आपका कॉन्सेप्ट भी बहुत अच्छे से क्लियर हुआ होगा यहाँ पे। नेक्स्ट सवाल है आपके स्क्रीन के ऊपर, यहाँ पे दिया हुआ है the price of a movie ticket was increased in the ratio 9:4 9:10। Price जो है किसी मूवी टिकट का हम 9:11 में बढ़ा देते हैं। What is the increase in the revenue of the cinema hall if the original fare was 180 rupees and 2200 tickets were sold? तो यदि सिनेमा हॉल में का मूल्य जो है, मूल किराया था 180 रुपये और 2200 टिकट बेचे गए थे, तो सिनेमा हॉल का राजस्व का टोटल कितना हुआ। चलिए वृद्धि कितनी हुई ये हमें निकालनी है। तो देखिए सबसे पहली बात आपको ये समझना होगा कि शुरुआती दौर पे हमारे पास जो प्राइस था वो 9 रुपये का था और बाद में 10 हो गया। शुरुआती मूल्य प्राइस जो है वो आपका 180 रुपये का है, तो ये 9 बराबर 180 रुपया हुआ। तो हम जो इंक्रीज कर रहे हैं वो एक यूनिट का कर रहे हैं, तो अगर 9 बराबर इतना है तो जो इंक्रीज हुआ, इंक्रीज बराबर कितना होगा, इंक्रीज हमने यहाँ प्लस 1 का किया तो जो की वैल्यू हो जाएगा 180 डिवाइडेड बाय 9, मतलब हम यहाँ पर 20 रुपए का बढ़ोतरी कर रहे हैं। कितने का, 20 रुपए का। और क्योंकि जो टिकट की बिक्री हो रही है वो इतने की, तो एक टिकट में अगर 20 रुपए बढ़ रहा है तो 2200 टिकट में कितना बढ़ेगा, इसमें आपको एक बार 2200 रुपए और बढ़ाना मल्टीप्लाई करना होगा, जो कि 44000, मतलब 44,000 रुपया का आपका बढ़ोतरी हो रही है। आपको यही निकालना था ना कि वृद्धि कितनी की हुई, तो वृद्धि अगर निकालना है तो 44,000 की वृद्धि हो रही है, यानी कि इंक्रीज आपको निकालना था रेवेन्यू में, तो इंक्रीज जो हो रहा है वो इतने का हो रहा है। क्योंकि देखिए आपसे ये नहीं पूछा कि बाद में कितना कलेक्शन हो रहा है, आपसे पूछा जा रहा है what is the increase in revenue, यानी जो राजस्व रुपए में हो रहा है वो आप उसमें वृद्धि कितने की हुई ये आपको निकालना है। तो 20 रुपए की वृद्धि हुई, क्योंकि पहले अगर 9 यूनिट का वैल्यू 180 दिया हुआ है तो हमारी वृद्धि जो हो रही है वो 1 यूनिट की हो रही है, और 1 यूनिट का वैल्यू हो जाएगा 180 डिवाइडेड बाय 9 जो कि है 20 रुपए। तो 20 रुपए एक टिकट में, 2200 टिकट में मल्टीप्लाइड बाय 2200 कर लीजिए, 44,000 आंसर हो जाएगा। अब ये सिक्कों वाला जो सवाल है इसमें दो तरीके के सवाल बनते हैं। एक, जहां जो सिक्के दिए हुए हैं यानी कि जितने क्वांटिटीज ऑफ कॉइन है उसका ratio दिया हो, दूसरा जिसमें जो टोटल वैल्यूज है कॉइन्स के उसका ratio दिया हो। तो दोनों तरीके के सवाल मैं आपको कराऊंगा और सिक्के के ऊपर रिलेटेड कोई भी सवाल हो आपसे बनेगा एग्जाम में, ठीक है। तो देखिए यहां दिया हुआ है एक पर्स में 34.5 रुपए दिया हुआ है इन the form of 1 रुपया 50 पैसे और 10 पैसे। तो 1 रुपए का कॉइन है हमारे पास, 50 पैसे का कॉइन है, 50 पैसे का मतलब होता है आधा रुपया, और हमारे पास 10 पैसे के भी कॉइन है, 10 पैसे का मतलब होता है 1/10 रुपया, ठीक। इस तरीके से हमारे पास कुछ कॉइन रखे हुए हैं और नंबर ऑफ कॉइन्स जो है, नंबर ऑफ कॉइन्स जो है यानी सिक्कों के जो क्वांटिटी है उसका अनुपात है 6:9:10, ठीक है। और टोटल जो रुपया है हमारे पास, टोटल वैल्यू जो है, तो टोटल वैल्यू कैसे निकलेगा, यहां से जो वैल्यू आया प्लस यहां से जो वैल्यू आया, इन दोनों को जोड़ने के बाद टोटल जो वैल्यू है वो है 34.5 रुपये। तो देखिए या तो आप सारी चीजों को रुपये में निकालेंगे या फिर सारी चीजों को हमें पैसे में कन्वर्ट करके निकालना होगा। तो ज्यादा अच्छा है कि आप रुपए में कन्वर्ट करें क्योंकि वैल्यू ऊपर में रुपए में दिया हुआ है। और 1 रुपये 50 पैसे 10 पैसे का मतलब, 50 पैसे का मतलब आधा रुपया होता है, 10 पैसे का मतलब 1/10 रुपये। तो मान लेते हैं हमारे पास यहाँ x 6x coins है, 9x coins है, 10x coins है। 1 रुपए के अगर 6x coins है तो टोटल रुपया 6x हो जाएगा। कैसे निकला, इन दोनों को मल्टीप्लाई करने से निकला, क्योंकि अगर एक एक वैल्यू यानी एक एक सिक्के का मूल्य 1 रुपया है तो 6 कॉइन का 6 रुपया होगा, 6x coin का 6x रुपया होगा। उसी प्रकार अगर एक एक कॉइन का आधा रुपया है तो यहां से 9x/2 आएगा। एक एक कॉइन का अगर 1/10 है तो 10 से मल्टीप्लाई करोगे तो x आएगा। अब इसको क्या करना है, तो जोड़ना है, इन तीनों को जोड़ लेते हैं। तो x plus x हो गया 7x plus 7x plus 9/2 आ रहा है, मतलब नीचे LCM 2 का बनेगा, इसको जोड़ने पर 14 आएगा, 14 प्लस इतना करोगे तो 23 आ रहा है। 23x/2 जो है वो 34.5 है। अगर इस 2 को उठा के मैं दूसरे तरफ ले जाऊं तो आपका 23x जो है इसका वैल्यू हो जाएगा 68 प्लस 1 यानी कि 69, ठीक। मतलब x का जो वैल्यू है, x का वैल्यू आ गया 3। अगर x का वैल्यू 3 है, हमसे पूछा था कि 10 पैसे के सिक्कों की संख्या यानी 10 पैसे के टोटल कितने सिक्के हैं, तो हमारे पास 10x थे। इसमें क्या करेंगे, x के जगह पे 3 डाल देंगे, 3 डालोगे यानी 3 मल्टीप्लाई करोगे तो हमारे पास 30 सिक्के हो जाएंगे 10 पैसे के, क्योंकि x का वैल्यू है 3। क्लियर। अब इसी पैटर्न में सेकंड क्वेश्चन जो है वो आपके स्क्रीन के ऊपर है, एक बार इसको सॉल्व करने की कोशिश करिए। मैं अभी आपको यहाँ पर उत्तर बताऊंगा कि इसका आंसर क्या है। तो इस सवाल में दिया हुआ है कि 240 कॉइन्स हैं जो कि 50 पैसे के फॉर्म में है, 25 पैसे के फॉर्म में है और 10 पैसे के फॉर्म में है, और 10 पैसे के फॉर्म में है। तो हमारे पास तीन तरीके के सिक्के हैं। 50 पैसे का मतलब होता है आधा रुपया, ठीक है, और 25 पैसे का मतलब होता है 1/4 रुपया, 1/4 रुपीज। 10 पैसे का मतलब होता है 1/10 रुपया, ठीक। ये तो हमारे पास कॉइन्स है, किस तरीके के कॉइन है उसके बारे में बताया। इसके जो वैल्यूज है, वैल्यूज का जो अनुपात दिया हुआ है वो वैल्यूज का अनुपात है 5:3:1। तो नंबर ऑफ कॉइन्स कैसे निकाला जाए, नंबर ऑफ कॉइन्स कैसे निकाला जाए, तो देखिए सिंपल सी बात है। जब हमारे पास नंबर ऑफ कॉइन्स दिया था और हमारे पास कॉइन कैसा है ये दिया था, तो वैल्यू कैसे निकाल रहे थे, number of coin multiplied by coin से। जैसे कि अगर आपके पास 10 कॉइन है और वो 50 पैसे के, तो आप टोटल पैसे कितने हुए कैसे निकालोगे, 10 मल्टीप्लाइड बाय 50 पैसे यानी आधा रुपया, तो 5 रुपया निकल के आएगा। लेकिन यहां आपको 5 रुपये दिया हुआ है कि आपके पास वैल्यू 5 का है और कॉइन आधा का है, तो अब नंबर ऑफ इसके बात करें, कॉइन्स की बात करें, तो वो 5 डिवाइडेड बाय कॉइन का वैल्यू होगा, एक कॉइन का वैल्यू, तो 5 डिवाइडेड बाय आधा रुपया ये हो जाएगा 10 रुपया। या ऐसे समझिए कि 5 रुपए बनाना है तो आधे आधे जो रुपए हैं उसके कितने सिक्के लगेंगे, 5 डिवाइडेड बाय आधा यानी कि दुगने सिक्के लगेंगे, 10 सिक्के। अगर 1/4 का एक सिक्का है और आपको यहां पर 3 रुपया बनाना है तो 12 सिक्के लगेंगे। कैसे निकाला हमने, 3 डिवाइडेड बाय 1/4 जो कि हो जाएगा 3 मल्टीप्लाइड बाय 4। इसी प्रकार अगर 10 पैसे के आपके पास कितने सिक्के होने चाहिए 1 रुपया बनाने के लिए, तो 1 डिवाइडेड बाय 1/10 हो जाएगा यानी कि 10 सिक्के। मतलब सिक्कों का जो अनुपात है वो ये है 10x into 12x into 10x, ये हमारे सिक्कों के अनुपात है। सवाल में दिया हुआ है कि टोटल जो सिक्के हैं वो टोटल सिक्के 240 है, 240 कॉइन्स है, ठीक। तो अब इस तरीके के सवाल में थोड़ा चौकन्ना रहना कि वैल्यूज का ratio दिया है तो हमें नंबर ऑफ कॉइन निकालने के लिए वैल्यूज से डिवाइड करना पड़ता है इस वैल्यू को, और जब हमें सिक्कों के क्वांटिटी का ratio दिया हुआ है तो वैल्यूज जो है एक एक सिक्के का उसको मल्टीप्लाई करके टोटल वैल्यू निकालना पड़ता है, वो रुपीज में इक्वेट होता है। तो यहाँ पर तो आपको क्वांटिटी जो 240 दिया वो सिक्कों की थी।
तो ये 240 के बराबर होगा, यानी 10 प्लस 10 20 प्लस 12 करोगे तो 32 हो गया, 32x का वैल्यू है 240। अब सवाल ये था, हमें निकालना था find the number of 25 paise coin, तो 25 पैस कॉइन कितने हैं, तो 12x है, तो 12x का वैल्यू हमें निकालना है। तो 32x अगर इतना है तो x का वैल्यू हो जाएगा 240 डिवाइडेड बाय 32, ठीक है, यही होगा x का वैल्यू। अब हमें निकालना है 12x का वैल्यू, तो 12x का वैल्यू हो जाएगा 240 डिवाइडेड बाय 32 मल्टीप्लाइड बाय 12। तो अगर मैं इसे 12 से काटूं या 16 से डायरेक्ट काट लेंगे तो 16 से ये 2 बार कटेगा और ये कटेगा 15 बार, और 2 से इसको काटोगे तो ये 6 बार कटेगा, मतलब टोटल 90 सिक्के हैं हमारे पास यहाँ पे, 90। C is the correct answer. Clear? चलिए एक आखिरी सवाल है आपके पास, बहुत ही अच्छा सवाल है, इससे आपका कॉन्सेप्ट जो है बहुत अच्छे से क्लियर होगा। ठीक, चलिए इसको सॉल्व करते हैं। यहाँ पर आपके स्क्रीन के ऊपर दिया हुआ है सवाल, इसी के साथ हमारा जो है ratio proportion का पार्ट 2 वीडियो जो है वो कंप्लीट होगा। यहाँ पे दिया हुआ है there the ratio of the incomes of A and B in the last year was 4:3 respectively. The ratio of their individual incomes in the last year and the present year was 3:4 and 5:6 respectively. If the total income for the present year is 8.04 lakh, then what is the income of B in the last year was? तो यहाँ दिया हुआ है पिछले वर्ष में A और B के आय का जो अनुपात है वो क्रमशः 4:3 था। ठीक है, पिछले वर्ष और वर्तमान में अगर बात करें व्यक्तिगत आय का अनुपात जो है इन दोनों का क्रमशः 3:4 है, मतलब ये A के बारे में बता रहा है, और 5:6 है तो ये B के बारे में बता रहा है। यदि वर्तमान वर्ष में उनके कुल आयु जो है वो 8.04 लाख रुपया है तो पिछले वर्ष में B का आय क्या है। तो देखिए यहां पर दो चीजें अलग अलग दी हुई है। पहला आपको दिया हुआ है कि पिछले वर्ष में A और B के जो राशि थी यानी कि आय थी उसका टोटल अनुपात आपको दिया हुआ है ए बी का पिछले वर्ष का। दूसरी बात आपको दी गई है कि ए का पिछले वर्ष और वर्तमान वर्ष में जो अनुपात था वो दिया हुआ है। सेम चीज आपका बी के लिए दिया हुआ है कि बी के पिछले वर्ष का और इस वर्ष में जो अनुपात है वो दिया हुआ है अलग अलग। तीसरा जो चीज दिया हुआ है वो ये है आपको इस रेशियोज को बैलेंस करके इक्वेट करने के लिए वो दिया है इस वर्तमान वर्ष में, यानी अभी जो वर्ष चल रहा है उसमें आप ए और बी का जो सम है टोटल वैल्यू वो 8.04 रुपया है। आपको निकालना है बी की आय जो पिछले वर्ष थी। ठीक है, तो बहुत सारी चीजें दी हुई है, इसको लिखने की कोशिश करते हैं। लास्ट ईयर में यानी पिछले वर्ष की ए और बी की जो आय थी वो किस अनुपात में थी, तो वो 4:3 में थी।
और अगर प्रेजेंट वाले ईयर की बात करें, प्रेजेंट वाले ईयर में ए का जो ratio था वो 3:4 में बढ़ा, मतलब यहां पे 3 यहां पे 4, और बी का जो ratio है वो यहां पर 5:6 के ratio में बढ़ा, यानी पहले 5 था तो अब 6 हुआ, इसका 3:4 हुआ। मतलब प्रेजेंट में अगर हम बात करें तो प्रेजेंट में ए का जो ratio होगा ये 3 बराबर 4 है तो 4 बराबर कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 4/3 इंटू 4। और बी की अगर हम बात करते हैं तो बी का अगर ये 5 था तो 1 बराबर हो जाएगा 3/5, 3/5 मल्टीप्लाइड बाय 6, मतलब देखिए 5 बराबर 3 है, ठीक, 5 बराबर 3 है तो 1 बराबर इस ratio में 1 बराबर हो जाएगा 3/5 मल्टीप्लाइड बाय 6, मतलब प्रेजेंट में इनका जो ratio है वो हो जाएगा 16/3 और ratio में यहां से आ जाएगा 18/5, ठीक है। अब इस ratio में अगर आप कुछ वैल्यू मल्टीप्लाई करते हैं तो वो ratio इधर भी बैलेंस होने के लिए मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो अगर ये 3 और 5 था, आप देख रहे हैं यहाँ 15 मल्टीप्लाइड है, क्योंकि ये रेशियोज आपस में रिलेटेड है, तो अगर मैं 15 यहाँ मल्टीप्लाई कर रहा हूँ तो 15 मुझे पिछले वाले में भी मल्टीप्लाई करना होगा। मतलब समझिए कि इन रेशियोज को बैलेंस करने के बाद हमें ये मिल रहा है कि इसका ratio 16/3 है और इसका ratio 18/5 है। क्योंकि हमें इस ratio से कैलकुलेशन में थोड़ा टिपिकल वैल्यूज मिल सकता है, तो आप इसको इजी करने के लिए पहले वाले में 15 इसमें भी मल्टीप्लाई करके और इसमें भी 15 मल्टीप्लाई करके सिंप्लीफाई कर सकते हैं चीज़ों को। तो पहला वाला जो ratio है वो बन जाएगा आपका, स्टार्टिंग का जो ratio है ये आपका बन जाएगा यहाँ से, ये बन जाएगा 60, ठीक, ये आपका बन जाएगा 45, 45, 3 × 15 यानी 45। दूसरा वाला जो ratio है, अब इसको थोड़ा और आसान हो जाएगा, इस तरीके से देखोगे तो ये बन जाएगा आपका 80, ठीक है, और ये बन जाएगा आपका 54। अब ऐसे भी आप देख सकते हैं कि आप इसको 60 और 45 ले सकते थे स्टार्टिंग में, क्योंकि देखिए स्टार्टिंग वाले ratio में यहाँ 4 है, यहाँ 3 है, यहाँ पे 3 है, यहाँ 5 है। तो अगर इसको 3 और 5 बनाना है तो पहले वाले में मुझे 15 मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ 15 पहले से नहीं है। तो ऐसे भी आप देखकर पहले इसको 15 बना सकते थे। फिर अगर ये 3:4 में बढ़ना है तो 3 बराबर 60 है, मतलब 20 से मल्टीप्लाई हो रहा है तो 4 बराबर 80 हो। इस तरीके से भी आप बैलेंस करके इसको वैल्यूज को लिख सकते हैं, ठीक। चलिए एक बार जो वैल्यू बैलेंस हो गया, अब सवाल बस इतना ही है कि प्रेजेंट का ratio आ गया और पास्ट ईयर का यानी लास्ट ईयर का ratio आ गया। जैसे ही मैं इन दोनों को जोड़ूंगा तो वैल्यू कितना आ रहा है, ये बन जाएगा 134, और 134 का वैल्यू दिया हुआ है 8.04 लैक्स। सवाल ये था कि पिछले साल बी का इनकम क्या है, तो पिछले साल बी का 45 इनकम है, तो हमें क्या निकालना है, 45 का वैल्यू निकालना है। उसके लिए पहले आपके पास एक का वैल्यू होना चाहिए, तो एक का वैल्यू हो जाएगा 8.04 डिवाइडेड बाय 134 और मल्टीप्लाइड बाय 45 यानी 45, ठीक। चलिए इसको सॉल्व करते हैं।
क्योंकि यहाँ एक डेसिमल है, इस डेसिमल को मैं हटा देता हूँ तो ऊपर नीचे 100 से मल्टीप्लाई होगा, ठीक है। अब 134 को देखते साथ समझ में आ रहा है कि अगर मैं इसमें 7 से मल्टीप्लाई करूं, 7 से, तो 7 से नहीं 6 से अगर मैं मल्टीप्लाई करूं तो 78 आएगा, 78 और यहाँ से 24, कहीं ना कहीं ये पूरी तरह से कटेगा 6 से, ठीक है। और 6 मल्टीप्लाइड बाय इतना करना मतलब 240, 270 यानी 2.7 आ रहा है, 2.7 लाख पूरा। 6 गुणे अगर 45 करोगे 270 है और नीचे 100 बैठा हुआ है, तो ये कहीं ना कहीं 2.7 लाख जो है इसका इनकम बन जाएगा बी का पिछले वर्ष में, ठीक है। तो अब हम इस वीडियो को यहाँ पे रोकते हैं, ठीक है। ratio proportions के प्योर जो क्वेश्चंस है उसको हम यहाँ पे रोकेंगे। वीकेंड में आपको मैं और भी सवाल कराऊंगा जो कि ratio proportion से रिलेटेड सवाल आपको प्रैक्टिस शीट में प्रोवाइड होगा। तो प्रैक्टिस शीट एक बार फिर से मैं रिपीट करना चाहता हूँ, हर संडे आपको प्रोवाइड कराया जाता है, उसका आंसर की आपको आने वाले वेडनेसडे को मिलता है। और हर संडे में क्या प्रैक्टिस शीट मिलते हैं, जो इस हफ्ते में आपको जो लेक्चर प्रोवाइड कराए जा रहे हैं उसके प्रैक्टिस शीट आपको संडे को प्रोवाइड होता है, ठीक है। तो इतनी सारी क्वालिटी कंटेंट आपको फ्री ऑफ कॉस्ट इतने बेहतरीन तरीके से प्रोवाइड हो रहा है, तो आप क्यों उसका फ़ायदा नहीं उठा रहे हैं। और इसीलिए मैं यहाँ चाहता हूँ कि आप इस वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें चैनल को और शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, बेल आइकन दबाएं ताकि आने वाले जो भी आपके वीडियोस है वो आपको सही टाइम पे मिलते रहे। और साथ ही साथ जो ज़रूरतमंद लोग हैं, जहां तक ये बात पहुंची नहीं है वहां तक आप लोगों तक पहुंचाएं इसे, ताकि उन्हें भी फ़ायदा हो आपके साथ साथ। चलिए, thank you so much. इस वीडियो को यहाँ रोकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम ratio proportion से ही रिलेटेड कुछ वीडियोस लाएंगे जो इसके एप्लीकेशन रिलेटेड है। तो आने वाले सभी वीडियोस में कहीं ना कहीं रेशियोज का जो यूज़ होता ही है, तो इस वीडियो को अच्छे से समझ के ही आगे जाइएगा। Thank you so much. इस वीडियो में इतना ही।